543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 मजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोवा में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है चै केंदरशासित परदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनी NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य परदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाहता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अगलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है अन्डिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो 2 सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस तरवे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे हुँ आखा आपके सामने है अन्डमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगड NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदुचेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास पर एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशाड़ा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गट बंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं जानुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटे जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटे जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभा की सीटे दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया अपने? पहली बात तो यह कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली अनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हम दो उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबाग इसे इलक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोगों के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो 20 सीजडी का सपोर्ट बेस उटकर के सीधे-सीधे BJP को चला जाता है वीदान सबाद चुना होता है तो वो आमाधी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तब भी उतना ही था, साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेर का अंतर है, दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लिट वोट पड़ रहा है, दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन, फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी वोट हर बार विधान सभा और लोग सभा चिनाओं में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी मारे साथ जुड़ गया अलोक जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की वज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ के दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है के पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़्यादा जुकाओ रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट पर्सेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कांग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है क्या भी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि सात में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े है और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी पंदरा साल बाद भीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही है तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाओ में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इसको बिहार जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको ओपीनियन पोल में वहाँ पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिनता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो अनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोडना चाहूँगा देखिए जो विरोधा बास ग्राउंड लेवल पर आमादमी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिलकुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रष्टाचारी है कहा करती थी कि ये शराब घोटा लेके किंक पिन है इनको अंदर डालिये पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ हाथ मिलाना पड़ गया गडवंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में केडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धर्ती पे खड़े होकर के अरविंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए सिदार जी मैं आपसे बिहार का सवाल पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए मैंने बिहार का जवाब देकर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कुछ जोड़ना चाहता हूँ अगर आपके अनुमती नहीं है तो मैं नहीं जोड़ूँगा नहीं मैं बिहार पे थोड़ा और ये आपसे पूछना चाहता था कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछडों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहा पिछडों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावा तो कर नह नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल, पब्लिक इंटरस्ट माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूं। अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है। अब तक आप देख चुके हैं। अध्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है। इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ। जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं। बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं। अगलेश आप चार मिनिट में 59 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण। उन्ने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस सर्वे के मताबिक। 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा यह जरा आप नजर डालीजिए। बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है। के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है। तो सीवोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशाड़ा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं। बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है। जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही हैं। साथ सीटे जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है। साथ की साथ जो लोग सभा की सीटे दिल्ली में हैं वो एंडिये के पास जाती हुई नजर आ रही है। गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है। लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं। ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं। अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं। लेकिन आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे। लेकिन 69 सीटों की fight देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं। उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या। क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का comeback करा पाएंगे। सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा। तुष्थी करण की राजिनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा। करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा। ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही है। अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं। सबसे पहले, यश्वंत जी, आपने सारा ये सर्वे करवाया, जमीन पर रहे, आपकी अलग-लग टीमें गई। राजधानी से शुरू करते हैं, क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़े क्या मानिया आपने। पहली बात तो यह कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करत हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कंडिडेट के इतर बीदे के मौलिक रूप से कंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेर हमारे पिछले मूड अफ दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबक इतन विधानसबा सीटों का अंतर है वोट शेर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लीट वोट पढ़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबं तकरीबं 20 स्विजदी वोट हर बार विधानसबा और लोगसबाद शिनाव में बीजेपी और आमादमी पार्टी के पीच में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वो वोट केवल चूकि आमादमी पार्टी कॉंग्रेस का अलोग जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कफी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं कहीं कमपिटीटिव रहे हैं अगर पिशली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़ादा फर्क नहीं था इतना जरूर है किया भी कल हमारे कैंड़ेटेट डिकलेर हुए तीन कैंड़ेट जबकि बीजे पी और आम आदमी पार्टी के कैंड़ेट्स पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से चे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो चे कैंडिडेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई की भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टकर है देखिए अभी तो ब अपिनियन पोल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी उपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो अनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बात अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बात मैं पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया, गड़बंदन करना पड़ गया, पर क्या वास्तव में कैटर कभी साथ हापाता है, जिस दिल्ली की धर्ती पे खड़े होकर के अरविंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलाद आजी कॉंग्रेस पार्टी की, और दिल्ली का तो सब कुछ ही छीन करके ले गए, जिदार जी मैं आपसे बिहार का सवाल पूछ रहा था, आप दिल्ली पहुंच गए, मैंने बिहार का जवाब देखर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कुछ जोड़ना चाहत तता कि वहां जाती है जन्गना क्या फेल हो गया, क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या, जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से, देखे जगविंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जगविंदर को लेकर के जिस प्रकार का एक narrative building ये देश का पिछड़ा वर्क जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछडों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहा पिछडों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावत तो कर नहीं सकती तुम विहार के अंदर चोड़ी मैं तो बने रहीए आप से बात करेंगे फिर अम मैं ये तो आप चार राजियो पर 6 केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अकड़ा देख चुके हैं, उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल, पब्लिक इंटरस्ट माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूं आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले 4 घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 घंट में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 घंट की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP नीउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजरा रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदर शासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाहता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदर शासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अखलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फार्नल ओपिनियन पूल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है NDA के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जब कि India Alliance की बात की जाए तो 2 सीटे इन के खाते में जाते हुई नजर आ रही है II DF की बात की जाए और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नज़र आ रही है 12 सीटे जीती हुई नज़र आ रही है इस सर्वे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखे मेरे पीछे वो आगा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नज़र आ रही है चंडीगर NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नज़र आ रही है इस सर्वे के मुताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नज़र डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नज़र आ रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नज़र आ रहा है तो सी वोटर का जो ये सर्वे है ये क्या इशाड़ा करता है बिहार को लेकर ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नज़र आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे है हनुआन जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बा में साथ की साथ जो लोग सभा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसरा रही है गोवें NDA और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना मद्यपरदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलगलग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़े क्या मानी आपने पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनाउस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से इलक्षन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जेतनी बार भी लोग सबार्ट चुना होता है वो बीजएपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे-सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबार्ट चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले mood of the nation में देश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 36-37% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें seat the seat कुछ असर पड़ेगा तो अब candidate come को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोगसबा और विधानसबा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक swing state है यहां split vote पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर 65 तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फिजदी वोट हर बार विधानसबा और लोगसबा शनौव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा anti-congress vote है जो दोनों के बीच में swing करता रहता है इसलिए वोट केवल चूकी आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये smooth chemistry वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ के दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है के पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कमपिटीटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुल्वामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजीपी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी काल हमारे अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है के 7 में से 6 काईड़िट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजे पी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाओं में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इंडिया अगरता जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनिन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम हो देखिए जो विरोधाबास ग्राउंड लेवल पर आमाद्मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए जाती है जाती है जनगर्णा क्या फेल हो गया क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उससी साथ से देखे जग्मिंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जनगर्णा को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिषडा वर्ख जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषडों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी ह ये कहां पिषडो की, सोशितों की, वंचितों की, दलितों की बात कर सकती है, ये तो राहुल बाबा की बात कर सकती है, प्रियंका दीदी की बात कर सकती है, असके लावा तो कर नहीं सकती। अब पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मध्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं वारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है, तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंद्र शासित प्रदेशों की 90 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है गोवा में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में टाई होता दिख रहा है 6 केंद्रशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजहान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजहान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंद्रशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाहता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंद्रशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अगलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल उपीनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिये मेरे पीछे वूँ आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगड NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदुचेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास पर एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गट बंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं जानुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गडबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राज्यों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें Guests के Reactions लेने हैं लेकिन आपको हर्याना, मद्यपरदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की fight देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का comeback करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे opinion पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट reaction लेते हैं सब से पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके candidate कॉंग्रेस के जो है वो कली एनाउस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक impact देखना पड़ेगा अब दुरबागे से Election Commission के notification के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन candidates के इतर भी देखे मौलिक रूप से contradiction है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा support base anti-BJP और आधा support base anti-congress है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो 20 सीजदी का support base उठकर के सीधे सीधे BJP को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आम आदमी पार्टी की और shift हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो vote share हमारे पिछले mood of donation में डेश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें seat the seat कुछ असर पड़ेगा तो अब candidate कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा seatों का अंतर है वोट share का अंतर है दिल्ली एक swing state है यहां split vote पड़ रहा है दस साल से हमने देखा 70 के बाद में 63 फिर 70 फिर 65 तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में swing करता रहता है इसलिए वो वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये स्मूध केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोक जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों के अंगल से बहुत ज़्यादा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटीटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजी बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है कि सात में से 6 कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो 6 कैंडिडेट ज इस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिट सिटी बदलेंगी और साथों की साथों सीटे हो हैं सिदार जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालूम है आपको ओपीनियन पोल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारतिय दिल्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में क कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं कुछ मैं उसमें वी जोड़ना चाहूंगा देखिए जो विरोधा बास ग्राउंड लेवल पर आमाद मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केज रिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही छीन करके ले गए आज यह आप से बिहार का सवाल पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए जगविंदर जी बिल्कुल यह प्रत्यक्ष है कि जाती है जगविंदर को लेकर के जिस प्रकार का एक narrative building यह देश का पिषड़ा वर्ख जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषडों से कोई हितेश ही नहीं है यह तो परिवारवादी पार्टी है यह कहां पिषडों की केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे एबीपी न्यूज के final opinion पॉल में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल पब्लिक इंटरस्ट माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 116 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP नियूस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है चै केंदरशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ मुड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको चार राजे और छे केंदरशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाहता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और छे केंदरशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अगलेश आप चार मिनिट में उनतर सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है शरा उस पर नजर ढलिए देखिए आपके सामने जो आकला है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया आलाइंस की बात की जाए तो दौ सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस तरवे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे हुँ आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगण NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदुचेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास पे एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गट बंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं जिनवान जी की विशाल प्रतिमा जो कि करोल भाग एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां कि इसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए, NDA साथ सीटे जीतता हुआ नजर आ रहा है, जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें, तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है, साथ की साथ जो लोग सभा की सीटे दिल्ली में हैं, वो NDA के पास जाती हुई नजर आ रही है गोवें NDA और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है, लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमाद्मी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने? पहली बात तो यह कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरभागे से इलक्षन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जेतनी बार भी लोकसबाद चुना होता है वो 20 स्वीजडी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे-सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तब भी उतना ही था, साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें seat the seat कुछ असर पड़ेगा तो अब candidate come को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेर का अंतर है, दिल्ली एक swing state है यहां split vote पड़ रहा है, दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन, फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी vote हर बार विधानसभा और लोगसभा चिनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है, जो दोनों के बीच में swing करता रहता है इसलिए वोट केवल चूकी आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा, यह भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए, वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है, यह स्मूध केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया, अलोक जी यह फाइदा होता नहीं दिख रहा है, रुजान किस तरफ जा रहे हैं, आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी, आप सहमत है इससे या नहीं, कोई और चीज आप निकाल कर लाएं है, जो हमारे वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो, वोट बैंक भी अगर रहे हैं, तो कहीं न कहीं कम्पिटीटिव रहे हैं, अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें, पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी, और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद बी तो बीजीपी का वोट परसंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें, तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था, इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं, तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के क अदलने पड़े हैं, और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है, वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए, उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी, वो नहीं उठाई, और जब आती है बात मुद्दों की, कॉर्परेशन में भी 15 स सिटी हो गई, उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं, तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है, इसको मैं नकारता हूँ, और कांटे की टककर है, देखिए अभी तो बहुत समय है, डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है, परिस्ति सिटी बदलेंगी, और साथों की साथों सीटें इंडिया अगर्णने इसके बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया, जेडियू का साथ जोड़ लिया, लेकिन मालू मैं आपको, ओपीनियन पोल में वहाँ पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है आपको, देखिए ज जो एनालिसिस हुआ था, वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया, तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ, पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे, तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोड़ना चाहूँगा, देखिए जो विरोधाबास पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया, गटबंदन करना पड़ गया, पर क्या वास्तव में कैटर कभी साथ हापाता है, जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अरविंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की, और दिल्ली का तो सब कुछ ही छीन करके ले गए, आज या पिक्षार का सवाल पूछ रहा था, आप दिल्ली पहुंच गए, मैंने बिहार का जवाब देकर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कुछ जोड़ना चाहता हूँ, अगर जग्रणगा को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग, ये देश का पिछड़ा वर्क जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछड़ों से कोई हितेशी नहीं है, ये तो परिवारवादी पार्टी है, ये कहां पिछड़ों की, सोशितों की, वंचितों की, द पाइनल ओपीनियन पॉल में आपका स्वागत है, नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल, पब्लिक इंटरस्ट माला पट्याल, लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूं। पर रुजान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है, यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं, अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़की है, तीनों राजियों में लोग सवा की 50 सीटे हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अफडेट देगा, जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं, इन रुजानों में सबसे प NDA की तरफ उड़ा हुआ है, पूरी तरह से ओपिनियन पूल, असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं, ये अब तक आप देख चुके हैं, हर्याना मद्यप्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है, इसकी प असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदर शासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं, अखिलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए, फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं, आप बात कर लेते हैं, असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है, जरा उस पर नजर डालिए, देखिए आपके सामने जो आकड़ा है, एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जब 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है, इस सर्वे के मुताबिक और गोवा में क्या है आकड़ा, ये जरा आप नजर डालीजिए, बात हम कर रहे हैं, गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुई नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है, तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुई एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है, और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुई नजर आ रहा है, तो सी वोटर का जो ये सर्वे है, ये क्या इशाड़ा करता है बिहार को लेकर, ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं, बिहार में आप देख जाता नहीं खुल रहा है, और अब बात कर लेते हैं, देश की राजधानी, दिल्ली की, आप मेरे पीछे देख रहे हैं, हनुमान जी की विशाल प्रतिमा, जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है, अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आ बात कर लें, तो शुन, यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है, साथ की साथ जो लोग सभा की सीटें दिल्ली में हैं, वो एंडिये के पास जाती हुई नसरा रही है, गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है, लेकिन बाकी चार राज लेने हैं, लेकिन आपको हर्याना, मद्यपरदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे, लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं, उत्तर भारत की 180 सीट में एंडिये क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी में गई. राजधानी से शुरू करते हैं, क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना, कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने? देकि पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्व करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कंडिडेट के इतर बीदे के मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद शुना होता है तो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब यह साथ में लड़ना है तो दो दुनी चारवला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अब दोनेशन में देश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था छट जे साथ इस परसेंट यह अलग अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड का साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर फिर पैंसट मार्च तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी वोट हर बार विधान सबाव लोग सबाशनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में यह ऐसा एंटी कॉंग्रे वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आमादमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा यह भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आमादमी पार्टी को मिलना च इसे या नहीं कोई और चीज़ आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के एंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कही ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आमादमी पार्टी के कैंडिडेट्स पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रह है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद बीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक कि मैं विनमरता के साथ जो उपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और साथों की साथों सीटे इंडिया अगर्वार जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड लिया लेकिन मालू मैं आपको उपीनियन पोल में वहाँ पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे आभी कुछ महिने पहले ही कौंग्रेस पार्टी बिलकुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कानफरेंस करती थी सड़कों पर अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रक्ष्टाचारी है। दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए जिदार जी मैं आपसे बिहार का सवार पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से देखे जगविंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जगविंदर को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिछड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछड़ों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहा पिछड़ों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहुल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका अब मैं आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की हैं तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP नीउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है गोवा में NDA और इंडिया गठबंदन के बीच में ठाई होता दिख रहा है 6 केंदरशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाहता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अगलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है अन्डिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नज़र आ रही है 12 सीटे जीती हुई नज़र आ रही इस तरवे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखे मेरे पीछे वो आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नज़र आ रही है चंडीगर NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन दूइब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नज़र आ रही है इस सरवे के मुताबिक 2024 का Final Opinion Poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नज़र डालीजिए बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नज़र आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिया के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नज़र आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए, एंडिया जो गट बंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नज़र आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी, दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नज़र आ रही है वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नज़र आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसरा रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं मैं NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या क्या उस्तर मैं राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का धुरुवी करन होगा तुष्थी करन की राजनीती मैं कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वन्त जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई कि राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने पहली बात तो यह कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुर्भागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस एंटी कॉंग हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अब दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था दिल्ली एक स्विंग स्टेत है यहां स्पलिट वोट पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शुन्न के बाद में सर सटीन फिर साथ सुन्न फिर पैंसट मांच तो यह राज्यजजर ऐसा है जहांầं तकरीबं तकरीबं बीस आमादमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया, इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा, ये भी नहीं होगा, और जो वोट दूसरी साइट से आमादमी पार्टी को मिलना चाहिए, वो भी उसे मिल जाएगा, ऐसा भी मुझे लगता है, ये स्मूध केमिस देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ के दिल्ली जो है वास्ताओं में स्विंग तो रकरती ही रही है, लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है के पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के एंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो, वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था, इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे, अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहा साबित हुए उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लिजे चाहे स्वास देख लिजे मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ इस जो उपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूं और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और साथों की साथों सीटे हुए सिदार जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको उपीनियन पोल में वहाँ पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आकड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारतिय जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे आमाद मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े और दिल्ली का तो सब कुछ ही छीन करके ले गए। सिदार जी मैं आपसे बिहार का सवार पूछ रहा था, आप दिल्ली पहुंच गए। जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से। प्रदेशों का जो अब तक कहा अकड़ा देख चुके हैं, उसकी बात हम कर रहे थे। और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा, कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है, यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं, बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़की है, तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा, जिनके रुजहान आज शा 6 केंदर शासित प्रदेशों में, NDA की तरफ से रुजहान आ रहे हैं, यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है, पूरी तरह से ओपिनियन पूल, असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजहान नजर आ रहे हैं, ये अब तक आप देख चुके हैं, हर्याना, मद्यप दिखाना चाहता हूँ, जिनके रुजहान अब तक बताए जा चुके हैं, बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदर शासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ, मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं, अखिलेश आप 4 मिनिट में 59 सीटों का ह जाल दर्शकों को बता दीजिए, फॉरण पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रएए, 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस तरवे के मताबिक केंद्र शासित प्रदेशों की आब बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही हैं, ये देखिए मेरे पीछे वुँ अंगा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाते हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन दूइब NDA, लक्ष दीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का Final Opinion Poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है, एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है, तो सी वोटर का जो ये सर्वे है, ये क्या इशारा करता है बिहार को लेकर, ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं, बिहार में आप देखिए, एंडिये जो गटबंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है, अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है, और अब बात कर लेते अब आपके सामने धीरे धीरे आएंगे, राजधानी दिल्ली की हम बात कर रहे है, यहां किसके खाते में कितनी सीटे जाती हुई नजर आ रही है, वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटे जीतता हुआ नजर आ रहा है, जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है, साथ की साथ जो लोग सभा की सीटे दिल्ली में है, वो एंडिये के पास जाती हुई नसरा रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है, लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रही है लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे है उत्तर भारत की 180 सीट में एंडिये क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सब से पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमाद्मी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने? पहली बात तो यह कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबाग इसे इलक्षन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबात चुना होता है वो 20 जाता है विदान सबात चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब यह साथ में लड़ रहे हैं तो वो दो दुनी चार वला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शे सीट कुछ असर पढ़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पढ़ेगा लेकिन यहां तक लोगसभा और विदान सबा सीटों का अंतर है वेवोट शेर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लीट वोट पढ़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शूनने के बाद में सर साथ तीन फिर साथ सून फिर फिर पैंसट मार्च तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी वोट हर बार विदान सबा और लोगसभा शनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा यह भी नहीं होगा और जो वोट दूसरी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है यह स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजीपी का वोट पर्सेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे candidate declare हुएं तीन candidate जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के candidates पहले ही declare हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहाँ तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही है तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इडिया अगर पॉलिए जगविंदर जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया वो निश्यत रूप से भारतिय जिन्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर् पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रश्टाचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घोटाले के किंक पिन है इनको अंदर डालिये पर राजनेत सब कुछ ही चीन करके ले गए अब दिल्ली पहुंच गए मैंने बिहार का जवाब देखर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कोई जोड़ना चाहता हूँ अगर आपके अनुमती नहीं है तो मैं नहीं जोड़ूँगा आप नहीं मैं बिहार पे थोड़ा और आप से पूछना चाहता था कि वहाँ जाती है जन्गर्णा क्या फेल हो गया क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उससाथ से जग्मिंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जग्मिंदर को लेकर के जिस प्रकार का एक narrative building ये देश का पिछड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछडों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहां पिछडों की सो केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल पब्लिक इंटरस्ट महला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूं आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मध्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मध्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंडर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP News पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंडर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजरा रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदर शासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदर शासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 79 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फारनल ओपिनियन पूल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है NDA के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो 2 सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस सरवे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे हुऊ आखा आपके सामने है अन्दमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदुचेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सरवे के मुताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोआ में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे हैं गोआ की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चासप है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए, एंडिये जो गट बंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी, दिल्ली की, आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गौवा में एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाइ होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं उत्तर भारत के 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही है अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़ा क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कांडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनॉंस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमने उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर बीदे के मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जेतनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले mood of the nation में डेश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें seat the seat कुछ असर पड़ेगा तो अब candidate come को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक swing state है यहां split vote पड़ रहा है दस साल से हमने देखा 70 के बाद में 63 फिर 70 फिर 65 तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शनौव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में swing करता रहता है इसलिए वो वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दोसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोक जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों के अंगल से बहुत ज़्यादा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटीटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजी बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है के 7 में से 6 कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो 6 कैंडिडेट जो ह वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद बीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीज तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो उपीनियन पूल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और साथों की साथों सीटे इंडिया अगर्वार जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको उपीनियन पूल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पूल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारतिय दिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे ब पर आमाद्मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए आज यह आप से बिहार का सवाल पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए जगविंदर जी बिल्कुल यह प्रत्यक्ष है कि जातिय जगविंदर को लेकर के जिस प्रकार का एक narrative building यह देश का पिषडा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषडों से कोई कोई हितेशी नहीं है यह तो परिवारवाधी पार्टी है यह कहां पिषडों की केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल पब्लिक इंटरस्ट माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूं आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अफडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजरा रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है यह देखे मेरे पीछे वो आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादरनगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशाड़ा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए, एंडिये जो गट बंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी, दिल्ली की, आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गडबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं क्लीन स्विप कर पाएगा क्या उस्तर में राहूल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करन होगा तुष्थी करन की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सब से पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के कली एनाउस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले mood of the nation में डेश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें seat the seat कुछ असर पड़ेगा तो अब candidate come को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक swing state है यहां split vote पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर 65 मार्च तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी vote हर बार विधानसभा और लोकसभा शनौव में बीजेपी और आम आदमी पार् पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है यह स्मूद केमिस्ट्री वाली बा पैटियाल जी मैं समझता हूं कि दिल्ली जो है वास्ताओं में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के एंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कह कमपिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो ब लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है कि सात में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अकर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ इस जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूं और क अकर लिया जेडियू का साथ जोड लिया लेकिन मालू मैं आपको ओपीनियन पोल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आकड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिनता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद म कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं कुछ मैं उसमें भी जोड़ना चाहूंगा देखिए जो विरोधा बास ग्राउंड लेवल पर आमाद्वी पार्टी और कॉंगरेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंगरेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कांफरेंस करती थी शटकों पे उतरती थी और कहती थी अरविंद वाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए अब दिल्ली पहुंच गए जाती है जग्रणगा को लेकर के जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग यह देश का पिछड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछड़ों से कोई हितेशी नहीं है यह तो परिवारवादी पार्टी है यह कहां पिछड़ों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है यह तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावा तो कर नहीं सकती तुम बिहार के अंदर छोड़ी मैं तो करें रहे हैं आप से बात करेंगे फिर अम मैं ये तो आप चार राजियों और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अंकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल पब्लिक इंटरस्ट माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का Political Interest लेकर हाजिरूं आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनतर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP नीउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 89 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए, देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIU DF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है यह देखिए मेरे पीछे वो आंका आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाते हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादरनगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक 2024 का Final Opinion Poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिया के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए, एंडिया जो गट बंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी, दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गडबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं मैं NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या क्या उस्तर मैं राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का धुरुवी करन होगा तुष्थी करन की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सब से पहले यश्वन्त जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई कि राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने पहली बात तो यह कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हम दो उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुर्भागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस एंटी कॉंग हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अब दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 60-70% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उ आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पढ़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पढ़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विदानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लीट वोट पढ़ र बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये स्मूध केमिस्ट्री वाली बात नहीं है। लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़्यादा जुकाव रहा हो। वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं। अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें कांड़ेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कांड़ेट पहले ही डिकलेयर हो चुके थे। अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी हैं। लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंड़ेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंड़ेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आ नहीं हुआ यहां तक कि दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ इस जो उपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूं और कांटे की टक्कर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ मह पॉल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आकड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक पर पर आमाद भी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए अब दिल्ली पहुंच गए जाती है जगणगर्णा को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग यह देश का पिषड़ावर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषड़ों से कोई हितेशी नहीं है यह तो परिवारवादी पार्टी है यह कहा पिषड़ों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है यह तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावा तो कर नहीं सकती तुम बिहार के अंदर छोड़ी मैं तो कैसे बात करेंगे फिर अब मैं ये तो आप चार राजी और छे केंदर शांसित प्रदेशों का जो अब तक कहा अंकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है अब मैं आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शांसित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मध्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़की है तीनों राजियों में लोकसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 59 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजहान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ मुड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजहान नजरा रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेशों और 36 गड़की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है असम दिल्ली गोवा और 6 केंदर शासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अखिलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस सर्वे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे हुँ आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षडीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चासप है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए, एंडिये जो गट बंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी, दिल्ली की, आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया घटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं उत्तर भारत के 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनांस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जेतनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शनौव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूक ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटीटिव रहे हैं अगर पिशली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट परसंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्र प्रिके बाद तो सरकार नहीं बनी हैं लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि सात में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो हैं वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्दों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राज हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ इस जो उपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूं और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटे इंडिया गड़ार जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड लिया लेकिन मालू मैं आपको उपीनियन पोल में वहां पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारतिय जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बा इसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रष्टाचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घोटाले के क पिन हैं इनको अंदर डालिए पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गटबंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल न जनगर्णा क्या फेल हो गया क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से देखिए जग्विंदर जी बिल्कुल यह प्रत्यक्ष है कि जातिये जग्रणा को लेकर करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग यह देश का पिषड़ा अब मैं यह तो आप चार राजियों और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल पब्लिक इंटरस्ट मला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिर हूँ आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अफडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP नियूस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजरा रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अखलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए, देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है यह देखिए मेरे पीछे वो आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का Final Opinion Poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास पर एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशाड़ा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गट बंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं जानुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राज्यों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें Guests के Reactions लेने हैं लेकिन आपको हर्याना, मद्यपरदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की fight देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का comeback करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़े क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर बीदे के मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जेतनी बार भी लोग सभात चुना होता एऴ वह बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधê बीजेपी को चला जाता है व्यदान सभात चुना होता है तो वह आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबक इतना ही था 67% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब केंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20% वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शनौव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आम आ ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है अगर पिशली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जंता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद बीजे पी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड लिया लेकिन मालू मैं आपको उपिनियन पॉल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपिनियन पॉल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बा इसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी शड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रश्टाचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घुटा ले कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए आज या बिहार का सवाल पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए जगविंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जगविंदर को लेकर के जिस प्रकार का एक narrative building ये देश का पिछडा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछडों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहां पिछडों की सोश केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहां कड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बार इस सेकेंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP नीउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोवा में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनी NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदर शासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिख आप चार मिनिट में उनतर सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि एंडिये पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुई नजर आ रहा है कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है एक-एक से मुकाबला टाइ होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुई नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो ये सर्वे है ये क्या इशाड़ा करता है बिहार को लेकर ये अब हम आपको बताने जा रहे ह बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटें इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी, दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे है हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकडे आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गड़बंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभा की सीटें दिल्ली में है वो आप देखिए और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिय की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं क्लीन स्विप कर पाएगा क्या क्या उस्तर में राहूल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करन होगा तुस्तिकरन की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वन्त जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से इलक्षन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले mood of the nation में डेश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था चाज़ का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक swing state है यहां split vote पढ़ रहा है दस साल से हमने देखा 70 के बाद में 63 फिर 70 फिर 65 तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी वोट हर बार विधान सबाओ लोग सबाद शनाओ में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में swing करता रहता है इसलिए वोट केवल चूखी आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा यह भी नहीं होगा और जो वोट दूसरी साइट से आमादमी पार्टी को मिलना चाहीए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लग देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के एंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजीपी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है का भी कल हमारे candidate declare हूं जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के candidates पहले ही declare हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहाँ पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमियां आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महीने के करीब दिल्ली के चुनाओ में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इंडिया अगर्ण जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू में आपको, उपीनियन पोल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे आमाद मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े और दिल्ली का तो सब कुछ ही छीन करके ले गए। जिदार जी मैं आपसे बिहार का सवार पूछ रहा था, आप दिल्ली पहुंच गए। जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से। प्रदेशों का जो अब तक कहा अकड़ा देख चुके हैं, उसकी बात हम कर रहे थे। और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा, कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है, यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं, बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़की है, तीनों राजियों में लोकसवा की 50 सीटे हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा, जिनके रुजहान आज शाम पांच बजे से ABP News पर दिखाये जा रहे हैं, इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है, गोवा में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है, 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजहान आ रहे ह यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है, पूरी तरह से ओपिनियन पूल, असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजहान नजर आ रहे हैं, ये अब तक आप देख चुके हैं, हर्याना मद्यप्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है, इ पिहार, असम, दिल्ली, गोवा और चैक केंदर शासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ, मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं, अखिलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए, फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं, आप बात कर लेते हैं, असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है, जरा उस पर नजर डालिए, देखिए आपके सामने जो आकड़ा है, एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जब 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है, इस सर्वे के मुताबिक और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए, बात हम कर रहे हैं, गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है, तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ द बिहार में आप देखिए, एंडिये जो गटबंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है, अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है, और अब ब बात करें यहाँ किसके खाते में कितनी सीटे जाती हुई नजर आ रही है, वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटे जीतता हुई नजर आ रहा है, जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें, तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है, साथ की साथ जो लोग सभा की सीटे दिल्ली में है, वो एंडिये के पास जाती हुई नजर आ रही है, गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है, लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं, एबीप नियूज के सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं, उत्तर भारत की 180 सीट में एंडिये क्लीन स्विप कर पाएगा क्या, क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे, सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का धुरुवी करन तुष्थी करन की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा, करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा, ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं, अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं, स कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में, और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने? आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस अंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस अंटी कॉंग्रेस हैं, तो जितनी बार भी लोग सबात चुना होता है, वो 20 सीज़दी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है, विदान सबात चुना होता ह अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अब दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था चाज़े साथिस परसेंट ये अलग अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पढ़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पढ़ेगा लेकिन यहां तक लोगसबा और विदान सबा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लिट वोट पढ़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर फिर पैंसट मार्च तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी वोट हर बार विधान सभा और लोग सभा चनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोग शर्मा जी मारे साथ जुड़ गया अलोग जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ के दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है क्या भी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट दिल्ली के चुनाव में परिस्तिती बदलेंगी और साथों की साथों सीटे इंडिया गट्वर्नेस में बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको ओपीनियन पोल में वहां पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आकड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिनता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोडना चाहूँगा देखी जो विरोधा बास ग्राउंड लेवल पर आमाद्मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े वरष्टाचारी है पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गटवंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धर्ती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही छीन करके ले गए सिदार जी मैं आपसे बिहार का सवाल पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए मैंने बिहार का जवाब देखर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कोई जोड़ना चाहता हूँ अगर आपके अनुमती नहीं है तो मैं नहीं जोड़ूँगा नहीं मैं बिहार पे थोड़ा और ये आपसे पूछना चाहता था कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछडों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहां पिछडों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है यह तो राहुल बाबा की बाथ कर सकती है, प्रियंका दीधी की बाथ कर सकती है, इसके अलावा तो कर नहीं सकती तुम बिहार के अंदर छोड़ी मैं तो कैसा जिन राजी आप से बात करेंगे फिर अब मैं ये तो आप चार राजी और छे केंदर शांसित प्रदेशों का जो अब तक कहा अंकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है अब मैं आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शांसित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मध्यपदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं पारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़की है तीनों राजियों में लोकसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 59 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जूक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटपंदन के बीच में टाई होता दिख रहा है 6 केंदरशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाहता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अगलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है अन्डिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो 2 सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस तरवे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे हुँ आखा आपके सामने है अन्डमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगड NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदुचेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास पर एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गट बंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं जानुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटे जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटे जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभा की सीटे दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना, मद्यपरदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरूवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया अपने? पहली बात तो यह कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली अनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हम दो उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुर्बाग इसे इलक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोगों के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो 20 सीजडी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे-सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वेवोट श तकरीबन 20 फीजदी वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शिनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वो वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी मारसा जुड़ गया अलोक जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बत जुकाओ रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजी पी का वोट परसंटेज अगर आमादमी पार्टी और कॉंगरेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़ादा फरक नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडिट डिकलियर हुएं तीन कैंडिडिट जबकि बीजेपी और आमादमी पार्टी के कैंडिडिड़े नकारा साबित हुए उन्होंने जो जंता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजे पी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही है तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है देड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इडिया गट्वर्ण जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड लिया लेकिन मालू मैं आपको ऑपीनियन पोल में वहां पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी opinion poll अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो analysis हुआ था वो जब vote पे जब वास्तव में convert होने गया तो उसमें क्या परिवर्टन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोडना चाहूँगा देखिए जो विरोधा बास ground level पर आमादभी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के press conference करती थी सडकों पे उतरती थी कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रष्टाचारी है कहा करती थी कि ये शराब भोटा लेके kingpin है इनको अंदर डालिये पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया पर क्या वास्तव में केडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धर्ती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही छीन करके ले गए ज़दार जी मैं आपसे बिहार का सवार पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए मैंने बिहार का जवाब देकर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कोई जोड़ना चाहता हूँ अगर आपके अनुमती नहीं तो मैं नहीं जोड़ूँगा जगविंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जगविंदर को लेकर के जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिषड़ावर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषड़ों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहां पिषड़ों की सोशितों की वंजितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावा तो कर नहीं सकती तुम बिहार के अंदर छोड़ी मैं तो कहते हैं, आप से बात करेंगे फिर, अब मैं ये तो आप चार राजी और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अंकड़ा देख चुके हैं, उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है, नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल, पब्लिक इंटरस्ट महला पट्याल, लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिर हूँ अब पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा, पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा, कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है, यानि साफ पिक्चर आ चुकी है, रु लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनतर सीटों का अपडेट देगा, जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं, इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की बीच में ताई होता दिख रहा है, 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं, यनि NDA की तरफ मुडा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल, असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं, ये अब तक आप देख हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है, इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा, उससे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदर शासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ, जिनके रु इसकी प्रदेशों की सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए, फॉरण आप देख सकते हैं, एंडिये पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है, 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है, चंडीगर एंडिये, दादर नगर हवेली एंडिये, दमन दूइब एंडिये, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडि के मताबिक, 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा, ये जरा आप नजर डालीजिए, बात हम कर रहे है, गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुई नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है, तो यहाँ पर आप देखिए, आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है, एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है, और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुई नजर आ रहा है, तो सी वोटर का जो ये सर्वे है, ये क्या इशारा करता है बिहार को लेकर, ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं, बिहार में आप देखिए, एंडिये जो गटबंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है, अदर्स का यहाँ पर खाता नह देखिए, धीरे धीरे आएंगे, राजधानी दिल्ली की हम बात करें, यहां किसके खाते में कितनी सीटे जाती हुई नजर आ रही है, वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटे जीतता हुई नजर आ रहा है, जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें, तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है, साथ की साथ जो लोग सभा की सीटे दिल्ली में है, वो एंडिये के पास जाती हुई नसरा रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है, लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं लेकिन 59 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत के 180 सीट में एंडिये क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सब से पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने? पहली बात तो यह कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनाउस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबाग इसे इलक्षन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोकसबाद चुना होता है वो 20 सीजडी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे-सीधे बीजेपी को चला जाता है विधान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की ओर शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तब भी उतना ही था, साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है, यहां स्प्लिट वोट पड़ रहा है दस साल से हमने देखा, साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी वोट हर बार विधान सबा और लोगसबा चिनाओं में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चुकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जायेगा यह भी नहीं होगा और जो वोट दूसरी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जायेगा ऐसा भी मुझे लगता ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे सा जुड़ गया अलोक जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट परसंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि हमारे कैंड़ेट डिकलेइर हुए तीन कैंड़ेट जबके बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंड़ेट पहले ही डिकलेइर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े है और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी पंदरा साल बाद बीजेपी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेंस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहाँ तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही है तो मैं कहूँगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पॉल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाओं में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इडिया अगरता जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको ओपीनियन पॉल में वहां पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पॉल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोडना चाहूँगा देखी जो विरोधाबास ग्राउंड लेवल पर आमाद्मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी शड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रष्टाचारी है कहा करती थी कि ये शराब घुटाले के किंक पिन है इनको अंदर डालिये पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ हाथ मिलाना पड़ गया गटवंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धर्ती पे खड़े होकर के अरविंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए सिदार जी मैं आपसे बिहार का सवाल पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए मैंने बिहार का जवाब देकर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कोई जोड़ना चाहता हूँ अगर आपके अनुमती निया तो मैं नहीं जोड़ूँगा नहीं मैं बिहार पे थोड़ा और ये आपसे पूछना चाहता था कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछडों से कोई हितेश ही नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहां पिछडों की सोशितों की वंजितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है, नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल, Public Interest माला पट्याल, लेकिन आज मैं फिर से Public का Political Interest लेकर हाजिरूँ अब पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा, पिछले 4 घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं, अब मैं आपको हर्याना, मद्यपरदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊँगा, कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है, यानि साफ पिक्चर आ चुकी है, रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं, अब बारी हर्याना, मद्यपरदेश और 36 गड़ की है, ती आपके बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा, जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं, इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की से रुजान आ रहे हैं, यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है, पूरी तरह से ओपिनियन पूल, असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं, ये अब तक आप देख चुके हैं, हर्याना मद्यप्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदर शासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ, मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं, अखिलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए, फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं, आप बात कर लेते हैं, असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है, जरा उस पर नजर डालिए, देखिए आपके सामने जो आकड़ा है, एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जब 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है, इस सरवे के मताबिक पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए, बात हम कर रहे हैं, गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुई नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है, तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हु बिहार में आप देखिए, इंडिये जो गटबंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है, अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है, और अब ब अधानी दिल्ली की हम बात करें, यहां किसके खाते में कितनी सीटे जाती हुई नजर आ रही है, वो आप देखिए, इंडिये साथ सीटे जीतता हुई नजर आ रहा है, जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें, तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है, साथ की साथ जो लोग सभा की सीटे दिल्ली में है, वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है, गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है, लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं, ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं, अब हमें guest के reactions लेने हैं, लेकिन आपको हर्याना, मद्यपरदेश और राजिस्थान की picture दिखाएंगे, लेकिन 69 सीटों की fight देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं, उत् में राहुल कॉंग्रेस का comeback करा पाएंगे, सनातन और माजार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरूवी करन होगा, तुष्थी करन की राजिनिती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा, करप्शन की chemistry में कितना vote किधर swing होगा, ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हम मारे opinion pool में निकल कर आ रही हैं, अब guess से फटाफट reaction लेते हैं, सब से पहले, यश्वंत जी आपने सारा ये survey करवाया, जमीन पर रहे, आपकी अलग लग टीमें गई, राजधानी से शुरू करते हैं, क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना, का एक impact देखना पड़ेगा, अब दुर्भाग इसे election commission के notification के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी survey करते हैं, इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे, लेकिन candidates के इतर भी देखे, मौलिक रूप से contradiction है इन लोग के साथ में आने में, आम आदमी party का आधा support base anti-BJP और अधा support bit anti-congress है, तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है, वो 20 स्वीजदी का support base उठकर के सीधे-सीधे BJP को चला जाता है, विदान सबाद चुना होता है, तो वो आमादी party की और shift हो जाता है, अब जब ये साथ में लड़ना है, तो वो दो दुनी चार वाला ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था, साथ में आएंगे तो भी उतना ही है, इसमें seat दर seat कुछ असर पड़ेगा, तो अब candidate कम को देखना पड़ेगा, लेकिन यहां तक लोकसभा और विदान सबा सीटों का अंतर है, वोट शेर का अंतर है, दिल्ली एक swing state ह यहां split वोट पड़ रहा है, दस साल से हमने देखा, साथ शूनने के बाद में सर सरतीन, फिर साथ सूनने फिर 65 मार्च, तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी वोट, हर बार विदान सबा और लोकसभा शनौव में, बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में, यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है, जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है, इसलिए वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया, इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा, यह भी नहीं होगा, और जो कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी, आप सहमत है इससे या नहीं, कोई और चीज़ आप निकाल कर लाएंगे जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे, इस नुकसान की बज़े, देखे पटियाल जी, मैं समझता हूँ के दिल्ली जो है, वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है, लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़्यादा जुकाव रहा हो, वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं, अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी इन कैंड़ेट जबकि बीजेपी और आमादमी पार्टी के कैंड़ेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे, अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है, तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है, लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को म इट आई, और जब आती है बात मुद्धों की, कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद बीजेपी हटी है यहां पर, और पूरी तरह से जिस तरह से, आज सिक्षा देख लीजे, चाहे स्वास देख लीजे, देश की राजधानी है, कमिया आमादमी पार्टी की गवर्नेंस में भी रही होंगी, लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ, यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई, उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं, तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है, इसको मैं न लितिश कुमार को पकड़ लिया, जेडियू का साथ जोड लिया, लेकिन मालू मैं आपको, उपीनियन पोल में वहां पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है आपको कुछ मैं उसमें विजोडना चाहूंगा, देखी जो विरोधाबास ग्राउंड लेवल पर आमाद्मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है, उसको नकारा नहीं जा सकता, अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी, सड़कों पे उतरती थी और कहती थी, अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रष्टाचारी है, कहा करती थी कि ये शराब घोटाले के किंग्पिन है, इनको अंदर डालिये, पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उ जगविंदर जी, आपको कहा कि मैं दिल्ली में कोई जोड़ना चाहता हूँ, अगर आपके अनुमती नहीं है, तो मैं नहीं जोड़ूँगा, आपके विहार पे थोड़ा और ये आपसे पूछना चाहता था, कि वहाँ जाती है, जगविंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक् की बात कर सकती है, ये तो राखुल बाबा की बात कर सकती है, प्रियंका दिदी की बात कर सकती है, इसके लावत तो कर नहीं सकती, तो बिहार के अंदर भोड़ ! आप से बात करेंगे फिर अब मैं ये तो आप चार राजियों और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल पब्लिक इंटरस्ट मला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूँ आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनो राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजरा रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यपरदेशों और 36 गड़की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए, देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है यह देखिए मेरे पीछे हुँ आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादरनगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षडीप, इंडिया गट बंधन और पुदुचेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास पर एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गट बंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं जानुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटे जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटे जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभा की सीटे दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना, मद्यपरदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल कर आ रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने? पहली बात तो यह कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुर्भागे से इलक्षन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो 20 सीजदी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे-सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब केंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शनौव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वो वोट केवल च रहता है ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया सैंग भी अगर रहे हैं तो कहीं ना कहीं कम्पिटीटिव रहे हैं अगर पिछली बार के व neutron के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इमपैक्ट होने के बाद भी और मीडियाDieंश के फूल को बाद बाद ही तो बीजेपी का वोट पर्सेंटेज एकर आम के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण ये है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमर बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड लिया लेकिन मालू मैं आपको ओपीनियन पोल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारतिय जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बा उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रष्टाचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घोटाले के क पिन हैं इनको अंदर डालिए पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गटबंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल न कुछना चाहता था कि वहाँ जाती है जन्गर्णा क्या फेल हो गया क्या वह फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से देखिए जग्विंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जन्गर्णा को लेकर के जिस प्रकार का एक सकती तुम विहार के अंदर चोड़ी मैं तो पहले रहे हैं आप से बात करेंगे फिर अब मैं ये तो आप चार राजी और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अंकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल पब्लिक इंटरस्ट मला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूँ आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यनि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोवा में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है चै केंदरशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजा अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि ये पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे वह आखा आपके सामने है अन्डमान क सीट एंडिये के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर एंडिये दादर नगर हवेली एंडिये दमंदीव एंडिये लक्षदीप इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक 2024 का final opinion poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुआ नजर आ रहा है कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चासप है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुए दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं जिनमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटे जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटे जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभा की सीटे दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना मद्यपरदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमाद्मी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने? पहली बात तो यह कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरभागे से इलक्षन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आज़ा संपोर्ट बेस एंटी बी जे पी और अद़ा संपोर्ट बेस एंटी कॉंग्रेस हैं तो ज़ेतनी बार भी लोग सबध चुना होता है वो 20 सीजधी का स सपोर्ट बेस उठकर के सीदे सीदे बीजेपी को चला जाता है विदान सा बात शुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ दुनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोगसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लिट वोट पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी वोट हर बार विधान सभा और लोग सभा चिनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा यह भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये स्मूद कैमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोग शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोग जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज़ आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूं कि दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिशली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंड़ेट डिकलेर हुएं तीन कैंड़ेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंड़ेट्स पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंड़ेट्स बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंड़ेट्स जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्दों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पॉल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इंडिया अगर्ण जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालूम है आपको उप अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कंवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं कुछ मैं उसमें वी जोड़ना चाहूँगा देखी जो विरोधाबास ग्राउंड लेवल पर आमादमी पार पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गडवंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैटर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अरविंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉ और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए जिदार जी मैं आपसे बिहार का सवाल पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए जिस तरह से हम देख रहे हैं उससी साथ से देखे जगविंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जगविंदर को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिषड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषड़ों से कोई हित जैशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहा पिषड़ों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावा तो कर नहीं सकती तो बिहार के अंदर चोड़ी मैं त फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूं। आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा। पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदरशासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं। अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा। कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है। यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं, अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है, तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अफडेट देगा, जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं। अपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजहान नजर आ रहे हैं। प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं। अखिलेश आप 4 मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण। पॉरण। तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही हैं। तरह उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आखड़ा है एनडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही हैं। NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है, 12 सीटे जीती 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 हुई नजर आ रही ह 2024 का final opinion poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुआ नजर आ रहा है कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चासप है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुए दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशाड़ा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं जानुवान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोड़ सभा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही है अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वन्त जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़ा क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देके मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है वो विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले mood of the nation में डेश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें seat the seat कुछ असर पड़ेगा तो अब candidate come को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक swing state है यहां split vote हर बार विधानसभा और लोकसभा शेयर में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में यह ऐसा anti-congres vote है जो दोनों के बीच में swing करता रहता है इसलिए वोट केवल चूकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया है इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते मे चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोक जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजी पी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि सात में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उस देख लिजे चाहे स्वास देख लिजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेंस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भ साथों की साथों सीटे हो हैं सिदार जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको उपीनियन पोल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे आमाद मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए जिदार जी मैं आपसे बिहार का सवार पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से देखे जग्विंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जग्विंदर को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिछड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछड़ों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहा पिछड़ों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहुल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका अब मैं आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा, कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है, यानि साफ पिक्चर आ चुकी है लेकिन आगे बढ़ने से पहले पटियाल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा, जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP नीउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है, गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है, 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजहान आ रहे हैं, यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तर कितना भारी है, इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा, उससे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदर शासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाहता हूँ, जिनके रुजहान अब तक बताए जा चुके हैं, बिहार, असम, दिल्ली, गो और 6 केंदर शासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं, अखिलेश आप चार मिनिट में 59 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए, फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं, आप बात कर लेते हैं, असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही हैं, जरा उस पर नजर डालिए, देखिए आपके सामने जो आकड़ा है, एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही हैं, ज 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही हैं, इस सर्वे के मुताबिक और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए, बात हम कर रहे हैं, गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुई नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है, तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुई द देखिए, इंडिये जो गटबंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है, अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है, और अब बात कर लेते हैं, देश की राजधानी, डिली की, आप मेरे पीछे देख रहे है, हनुआन जी की विशाल प्रतिमा, जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से डिली की पहचान भी है, अब आकड़े आपके सामने, धीरे धीरे आएंगे, राजधानी डिली की हम बात कर रहे हैं, यहाँ कि की साथ जो लोग समा की सीटे दिल्ली में हैं वो NDA के पास जाती हुई नसरा रही है गोवें NDA और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना, मद्यपरदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सब से पहले यश्वन्त जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमाद्मी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने? पहली बात तो यह कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुर्भागे से इलक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोगों के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा support base anti-BJP और आधा support base anti-Congress है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो 20 सि्जदी का support base उठकर सीधे-सीधे BJP को चला جाता है विधान सबाद कुना होता है तो वो आम आदमी पार्टी की ओर शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले mood of the nation में देश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 36-37% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें seat the seat कुछ असर पड़ेगा तो अब candidate come को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोगसबा और विधानसबा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक swing state है यहां split vote पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर 65 तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फिजदी वोट हर बार विधानसबा और लोगसबा चनाओ में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा anti-congres vote है जो दोनों के बीच में swing करता रहता है इसलिए वोट केवल क्योंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए ब्हो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता ये स्मूध कैमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोग शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोग जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज़ आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ के दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिशली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महीने के करीब दि सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आकड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भ जिरोधाबास ग्राउंड लेवल पर आमाद्मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गटबंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कि और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए जाती है जाती है जनंगर्णा क्या फेल हो गया क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उससी साथ से जन देखे जनंगर्णा को ले करके इजिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डेंग यह देश का पिशड़ा वर्ग जानता है की कॉंग्रेस पार्टी को पिशड़ो को पिशड़ों से और हितैसी नहीं है अब मैं ये तो आप चार राजी और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अकड़ा देख चुके हैं, उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल, Public Interest माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से Public का Political Interest लेकर हाजिरूं आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 19 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP नीउस पर दिखाए जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजरा रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल उपीनियन पूल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है NDA के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो 2 सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नज़र आ रही है 12 सीटे जीती हुई नज़र आ रही इस तरवे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे वह आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नज़र आ रही है चंडीगण NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदुचेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नज़र आ रही है इस सरवे के मुताबिक 2024 का Final Opinion Poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नज़र डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नज़र आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिया के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नज़र आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए, एंडिया जो गट बंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नज़र आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी, दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नज़र आ रही है वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नज़र आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें, तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभा की सीटें दिल्ली में है, वो एंडिये के पास जाती हुई नसरा रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे है ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं एंडिये क्लीन स्विप कर पाएगा क्या क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करन होगा तुष्थी करन की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वन्त जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमाद्मी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया अपने पहली बात तो यह कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हम दो उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबाग इसे एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे और आधा सपोर्ट बर्ट अटि कॉंग्रेस है तो जितनी बार में होता है वह बीस सुझदी का सपोर्ट बेस उठकरके सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है वीदान सबाद चुना होता है तो वह आमाधी पार्टी की और शिफ्त हो जाता है अब जब यह साथ में लड़ 37% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब केंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वेवोट शेर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लिट वोट पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर फिर पैंसट मार्च तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीज़दी वोट हर बार विधानसभा और ल कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये स्मूध केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोक जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों के एंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजी पी का वोट परसंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फरक नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजे पी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही ड बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बा उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो उपीनियन पूल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टक्कर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और स गविंदर जी ओपीनियन पूल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमा या समादभी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अब अब कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी, सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रश्टाचारी हैं, कहा करती थी कि ये शराब घोटा लेके किंग पिन हैं, इनको अंदर मैंने बिहार का जवाब देकर के जगविंदर जी आपको कहा कि मैं दिल्ली में कोई जोड़ना चाहता हूँ, अगर आपके अनुमती नहीं तो मैं नहीं जोड़ना चाहता था कि वहाँ जाती है जनगर्णा क्या फेल हो गया, क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या, जिस तर परिवारवादी पार्टी है, ये कहां पिशडों की, सोशितों की, वंचितों की, दलितों की बात कर सकती है, ये तो राहुल बाबा की बात कर सकती है, प्रियंका दीदी की बात कर सकती है, असके लावा तो कर नहीं सकती, तो बिहार के अंदर छोड़ी मैं तो कहता है, बने लेकर हाजिरूँ अब पत्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले 4 घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मध्यप्रदेश और 36 घंट में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मध्यप्रदेश और 36 घंट की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है गोवा में NDA और इंडिया गटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदरशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पटेयल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुज़ान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अगलेश आप चार मिनिट में 79 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फानल उपीनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है ज़रा उस पर नजर डालिये देखिए आपके सामने जो आखडा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबक vein इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुन यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं एंडिये पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है बारह सीटे जीती हुई नजर आ रही इस तरवे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की अब बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे हुँ आगा आपके सामने है अंडमान की सीट एंडिये के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगड एंडिये दादर नगर हवेली एंडिये दमन द इंडिया गटबंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गटबंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डाली जिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुआ नजर आ रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है एक एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिया के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिय आलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं अनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग डिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटे신 जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिये अन्डिये 7 सीटे जीतता हुई नजर आ रहा है जब कि अगर हम इंडिया खाता नहीं खुल रहा है, साथ की साथ जो लोग सभा की सीचे दिल्ली में हैं वो NDA के पास जाती हुई नसरा रही है गोवें NDA और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है, लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं लेकिन 59 सीचों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत के 180 सीच में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सब से पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं, क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने? पहली बात तो यह कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनाउस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से इलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले mood of the nation में डेश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 60-70% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही हैं इसमें seat दर seat कुछ असर पड़ेगा तो अब candidate कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा seatों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक swing state है यहां split vote पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर साथ तीन फिर साथ सून्य फिर 65 मार्च तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शिनाओं में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वो वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा यह भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइ से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है यह स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोक जी यह फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों के अंगल से बहुत ज़्यादा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज देखने को मिली है कि सात में से 6 कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो 6 कैंडिडेट जो है वो बिलक कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेंस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सीटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरत बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको ओपीनियन पॉल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पॉल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिल्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में क हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोडना चाहूँगा देखिए जो विरोधा बास ग्राउंड ड्यवल पर आमाद मी पार्टि और कांग्रेस पार्टि के बीच में हैं उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कांग्रेस पार्टि बिलकुल лख सीना ठोक ठोक के प्रेस कांफरेंस करती थी और कहती थी अरविंद केजरिवाल सबसे बड़े बरष्टाच पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गडवन्दन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हा पाता है जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉ जाती है जनगंड़ना क्या फेल हो गया क्या वह फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से देखिए जगविंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जगविंदर को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिछड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछड़ों से कोई हितेश ही नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहां पिछड़ों की सोशितों की वंजितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावद तो कर नहीं सकती तो बिहार के अंदर चोड़ी मैं तो बने रहीए आप से बात करेंगे फि लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूं। आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा। पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदरशासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं। अब मैं आपको हर्याना, मद्यपरदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा। कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है। यानि साफ पिक्चर आचुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं, अब बारी हर्याना, मद्यपरदेश और 36 गड़ की हैं, तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा, जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं। इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है, गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है। चै केंदरशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजहान आ रहे हैं, यनि NDA की तरफ मुड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल। असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजहान नजर आ रहे हैं, ये अब तक आप देख चुके हैं। हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है। इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा, उससे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ, जिनके रुजहान अब तक बताए जा चुके हैं। बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं। अखिलेश आप 4 मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए, फॉरण। तो फाइनल ओपिनियन पूल आप देख रहे हैं, आप बात कर लेते हैं, असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही हैं। 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही हैं इस सर्वे के मुताबिक। और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए, बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है, तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दि पिहार में आप देखिए, एंडिये जो गटबंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है, अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है, और अब ब बात करें यहां कि इसके खाते में कितनी सीटे जाती हुई नजर आ रही है, वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटे जीतता हुई नजर आ रहा है, जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें, तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है, साथ की साथ जो जो के रुजान, एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं, एबीपी न्यूज के फाइनल ओपीनियन पॉल की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं, अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं, लेकिन आपको हर्याना, मद्यप्र और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे, लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं, उत्तर भारत की 180 सीट में एंडिये क्लीन स्विप कर पाएगा क्या, क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे, सनातन और मास जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरूवी करण होगा, तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा, करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा, ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल कर अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं, सबसे पहले, यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया, जमीन पर रहे, आपकी अलग-लग टीमें गई, राजधानी से शुरू करते हैं, क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना, कोई फाइदे इसका एक impact देखना पड़ेगा, अब दुर्भाग इसे, इलेक्शन कमिशन के notification के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं, इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे, लेकिन, candidates के इतर भी देके, मौलिक रूप से contradiction है इन लोग के साथ में आने में, आम जाता है, विदान से बात शुना होता है, तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है, अब जब ये साथ में लड़ रहे हैं, तो वो दो दुनी चार वला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है, क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो व पड़ेगा, तो अब कैंडियेट कम को देखना पड़ेगा, लेकिन यहां तक लोकसभा और विदान सबा सीटों का अंतर है, वोट शेर का अंतर है, दिल्ली एक स्विंग स्टेट है, यहां स्प्लिट वोट पड़ रहा है, दस साल से हमने देखा, साथ शूनने के बाद में सर सरतीन, फिर साथ सूनने, फिर पैंसट मार्च, तो यह राज्य ऐसा है, जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी वोट, हर बार विदान सबा और लोकसभा शनौव में, बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में, यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है, जो दोनों के साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए, वो भी उसे मिल जाएगा, ऐसा भी मुझे लगता है, यह स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है। बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो। वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं। अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें, पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का कांड़ेट जबकि बीजेपी और आमादमी पार्टी के कांड़ेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे। अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी हैं। लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मि उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद बीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी हैं कमिया आमादमी पार्टी की गवर्नेंस में भी रही हों उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूं और कांटे की टकर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों जादर साब भी जोड़े हो हैं सिदार जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालूम है आपको उपीनियन पोल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपिनिन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमा पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पर उतर थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गटबंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैटर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कि और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए जातिये जंगर्णा क्या फेल हो गया क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से जग्विंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जातिये जंगर्णा को लेकर के जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिछड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछड़ों से कोई हितेश ही नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी ह ये कहां पिछड़ों की सोशितों की वंजितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावद तो कर नहीं सकती तो बिहार के अंदर चोड़ी मैं तो पैसे बात करेंगे फिर अम मैं ये तो आप चार राजी और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल, पब्लिक इंटरस्ट माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूं आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 90 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाए जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजरा रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदर शासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदर शासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पूल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है NDA के खाते में 12 सीटे जाती हुई नज़र आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो 2 सीटे इनके खाते में जाती हुई नज़र आ रही है AIU DF की बात की जाए तो शुणे यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुणे शुणे पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नज़र आ रही है 12 सीटे जीती हुई नज़र आ रही इस सरवे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है यह देखिए मेरे पीछे वह आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाते हुई नज़र आ रही है चंडीगर NDA, दादरनगर हवेली NDA, दमन दूइब NDA, लक्षडीप इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नज़र आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नज़र डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुआ नज़र आ रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिया के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नज़र आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिया जो गट बंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नज़र आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात कर रहे हैं किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गड़बंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभाकी सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसरा रही है गोवा में एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें Guests के Reactions लेने हैं लेकिन आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करन होगा तुष्थी करन की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्टरी में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सब से पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने पहली बात तो यह कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है वो विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 60-70% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब केंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विदानसभा सीटों का अंतर है वोट शे है यहां स्प्लिट वोट पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर साथ तीन फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी वोट हर बार विदानसभा और लोकसभा शनाव में बीजेपी और आ आमादमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसरी साइट से आमादमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता ये स्मूध केमिस्ट्री व देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के एंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कही ज़दा फरक नहीं था इतना जरूर है कि कल हमारे कैंडिडेट डिक्लेयर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट्स पहले इी डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है का अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा ह तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हु कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सीटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको ओपीनियन पोल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो अनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोड़ना चाहूँगा देखिए जो विरोधा बास प्राइचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घोटाले के किंक पिन है इनको अंदर डालिये पर राजनेतिक मश्बूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गटबंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस द जिल्ली में को जोड़ना चाहता हूं अगर आपके अनुमती नहीं जोड़ना पर यह आपसे पूछना चाहता था कि वहां जाती है जन्गर्णा क्या फेल हो गया क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उससाथ से देखिए जग्विंदर जी बि सब्सूर्णा क्याता कि प्रियंका दीदी की बात कर सकती है उसके लावा तो कर नहीं सकती है तुम बिहार के अंतर शोर्डेंगे अप से बात करेंगे फिर अब मैं यह तो आप चार राजी और 6 केंदर शासित प्रदेशों का अब तक कहा आँकडा देख चुके हैं उसकी बातम कर रहे थे रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंद्र शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदरशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुज़ान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अखिलेश आप 4 मिनिट में उनतर सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल उपिनियन पूल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आखड़ा है NDA के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया आलाइंस की बात की जाए तो 2 सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुन्य यानि खाता नहीं खूल पा रहा है वो आख़ा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगड NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन दूइब NDA, लक्षडीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर पर एक-एक से मुकामला टाई होता हुआ दिख रहा है NDA के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुई नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो ये सर्वे है ये क्या इशारा करता है बिहार को लेकर ये अब हम आपको बत करती हुई दिख रही है अदर्स का यहां पर खाता नहीं खुल रहा है और बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे है हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़ आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गडबंधन की बात कर लें तो शुन या इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के फाइनल ओपिनियन पॉल की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना मद्यप्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और माजार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़े क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनांस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर बीदे के मौलिक रूप से कंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जेतनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20% वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शनाओ में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आम रहता है ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है अगर पिशली बार के वी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंड़ेट डिकलेर हुएं तीन कैंड़ेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंड़ेट्स पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजे पी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही है तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ इस जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हू और कांटे की टक्कर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इंडिया अगरता जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको उपीनियन पोल में वहां पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारतिय दिल्ता पार्टी और पूरे अंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बा उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रश्टाचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घोटा ले के किंग्पिन हैं इनको अंदर डालिए पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गटबंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैटर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरि जनगना क्या फेल हो गया क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से देखे जगविंदर जी बिल्कुल यह प्रत्यक्ष है कि जातिये जनगना को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग यह देश का पिषड़ा वर्क जानत चलिए जी बने रही है का सिदार जी आप से बात करेंगे फिर अब मैं यह तो आप चार राजियों और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अंकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल पब्लिक इंटरस्ट माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का Political Interest लेकर हाजिरूं आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंद्र शासित प्रदेशों की उनतर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP नीउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंद्र शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 59 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए, देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस सर्वे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है यह देखिए मेरे पीछे वो आंका आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाते हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादरनगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षडीप इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक 2024 का Final Opinion Poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो ये सर्वे है ये क्या इशारा करता है बिहार को लेकर ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसरा रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रही है ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे है अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने है लेकिन आपको हर्याना मद्यपरदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे है उत्तर भारत की 180 सीट में एंडिये क्लीन स्विप कर पाएगा क्या क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही है अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के कली एनाउस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद शुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 6-7 परसेंट ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पढ़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पढ़ेगा लेकिन यहां तक लोगसबा और विधानसबा सीटों का अंतर है वेवोट शेर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लिट वोट पढ़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फिसदी वोट हर बार विधानसबा और लोगसबा शनाओ में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसरी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता ये स्मूध केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी मारे साथ जुड़ गया अलोक जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज़ आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की वज़ए देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के एंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कمपेटीटिव रहे है अगर पिछली बार के विज़न के आकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद पी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजीपी का वोट पर्सेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कंडिडेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेंस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहाँ तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही है तो मैं कहूँगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पॉल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाओं में है इस परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इंडिया गड़ जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड लिया लेकिन मालू मैं आपको ओपीनियन पॉल में वहां पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पॉल अपना एक आकड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं कुछ में उसमें भी जोडना चाहूँगा देखी जो विरोधा बास ग्राउंड लेवल पर आमादमी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े वरष्टाचारी है पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गटवंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धर्ती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही छीन करके ले गए सिदार जी मैं आपसे बिहार का सवार पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए जाती है जगणणणा को लेकर के जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिछड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछड़ों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहां पिछड़ों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावा तो कर नहीं सकती तुम बिहार के अंदर छोड़ी मैं तो कैसे बात करेंगे फिर अब मैं ये तो आप चार राजी और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अंकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है अब मैं आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मध्यपदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़की है तीनों राजियों में लोकसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंद्र शासित प्रदेशों की 59 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जूख रहा है गौवा में NDA और इंडिया गठबंदन के बीच में टाई होता दिख रहा है 6 केंद्र शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजहान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजरा रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाहता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है यह देखिए मेरे पीछे वो आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का Final Opinion Poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चासप है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए, एंडिये जो गट बंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी, दिल्ली की, आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राज्यों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें Guests के Reactions लेने हैं लेकिन आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरूवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया अपने? पहली बात तो यह कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली अनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हम उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबाग इसे इलक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कंडिडेट के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो 20 सीज़दी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अब दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 60-70% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वे वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लिट वोट पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फिजदी वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शनाओ में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूकी आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लाए हैं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की वजए हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कमपिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी दोजार उनिस के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजीपी का वोट परसेंटेज अगर आ आदमी पार्टी के कैंडिडेट्स पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट्स बीज यह पी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ य देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और साथों की साथों सीटे हो है सिदार जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको ऑपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्रत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो इसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रश्टाचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घोटाले के क पिन हैं इनको अंदर डालिए पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गड़बंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए जातिये जनगर्णा क्या फेल हो गया क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उससी साथ से जग्विंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जातिये जग्विंदर को लेकर के जिस प्रकार का एक narrative building ये देश का पिषड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषडों से कोई हित्यशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहा पिषडों की सोशितों की, वंजितों की, दलितों की बात कर सकती है, यह तो राहूल बाबा की बात कर सकती है, प्रियंका दीधी की बात कर सकती है, इसके लावा तो कर नहीं सकती, तो बिहार के अंदर छोड़ी, आप से बात करेंगे फिर, अम मैं यह तो आप चार राजी और छे केंदर श प्रदेश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यपरदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं अबारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है, तीनों राजियों में लोकसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP News पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोवा में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है चै केंद्रशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको चार राजे और छे केंद्रशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और चेक केंद्रशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अगलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है अन्डिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस तरवे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखे मेरे पीछे वो आख़ा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन दूइब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशाड़ा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गट बंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं जानुवान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही है अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वन्त जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़ा क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर बीदे के मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है वो विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले mood of the nation में डेश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें seat the seat कुछ असर पड़ेगा तो अब candidate come को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंत तकरीबन तकरीबन 20% वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शनौव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा anti-congres वोट है जो दोनों के बीच में swing करता रहता है इसलिए वो वोट केवल चुकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गय कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोक जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी calculation की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना च जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं competitive रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का impact होने के बाद भी और मीडिया का impact होने के बाद भी तो बीजी पी का वोट परसंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे candidate डिकलेर हुएं तीन candidate जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के candidate पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से 6 candidate बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो 6 candidate जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद बीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेंस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ इस जो पॉल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और साथों की साथों सीटें इंडिया गट्वन जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्तन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की करती थी शड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रश्टाचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घोटाले के किंक पिन है इनको अंदर डालिये पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ ग जाता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषडों से कोई हितेशी नहीं है यह तो परिवारवादी पार्टी है यह कहा पिषडों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है यह तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावट तो कर नहीं सकती है तो बिहार के अंदर चोड़ी मैं तो कैसे बात करेंगे फिर अम मैं यह तो आप चार र अब पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मध्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पटियाल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP News पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोवा में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है चै केंद्रशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको चार राजे और छे केंद्रशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और चेक केंद्रशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अगलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है अन्डिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस तरवे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखे मेरे पीछे वो आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सरवे के मुताबिक 2024 का Final Opinion Poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिया के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए, एंडिया जो गट बंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी, दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गडबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं उत्तर भारत के 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही है अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सब से पहले यश्वन्त जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़ा क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनाउस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबाग इसे इलक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कंडिडेट के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोकसबाद चुना होता है वह 20सीज़ी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे-सीधे बीजेपी को चला जाता है, विधान सबाद चुना होता है तो वह आमादी पार्टी की और shift हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले mood of the nation में देश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 36-37% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें seat the seat कुछ असर पढ़ेगा तो अब candidate come को देखना पढ़ेगा लेकिन यहां तक लोगसबा और विधानसबा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक swing state है यहां split vote पढ़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर 65 तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फिजदी वोट हर बार विधानसबा और लोगसबा चनाओ में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा anti-congres vote है जो दोनों के बीच में swing करता रहता है इसलिए वोट केवल चूकी आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता ये स्मूध केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोग शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोग जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज़ आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फरक नहीं था इतना जरूर है का भी कल हमारे कैंड़ेट डिकलेर हुएं तीन कैंड़ेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंड़ेट्स पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद बीजेपी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही है तो मैं कहूँगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टक्कर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाओ में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इंडिया गट्विनमरता के बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड लिया लेकिन मालू मैं आपको उपिनियन पोल में वहाँ पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी उपिनियन पोल अपना एक आकड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारतिय जिनता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं कुछ में उसमें भी जोडना चाहूंगा देखी जो विरोधा बास ग्राउंड लेवल पर आमाद्मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी शड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रश्टाचारी है पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गटबंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धर्ती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए आज यह पिक्षार का सवाल पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए जाती है जगणणगा को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग यह देश का पिषड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषड़ों से कोई हितेशी नहीं है यह तो परिवारवादी पार्टी है यह कहां पिषड़ों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है यह तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावा तो कर नहीं सकती तुम बिहार के अंदर छोड़ी मैं तो कैसे बात करेंगे फिर अब मैं ये तो आप चार राजियों और छे केंदर शांसित प्रदेशों का जो अब तक कहा अंकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल पब्लिक इंटरस्ट माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का Political Interest लेकर हाजिरूं आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मध्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मध्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनतर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP नीउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप चार मिनिट में 59 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पूल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस सर्वे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है यह देखिए मेरे पीछे वो आगा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाते हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादरनगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षडीप इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का Final Opinion Poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो ये सर्वे है ये क्या इशारा करता है बिहार को लेकर ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिली की आप मेरे पीछे देख रहे है हानुआ जी की एंडिये विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिली की फैचान भी है अब आकड़े आपके साबने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभा की सीटें दिल्ली में है वो आप देखिए और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिय की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं एंडिये क्लीन स्विप कर पाएगा क्या क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करन होगा तुष्थी करन की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनाउस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब केंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वेवोट श यहां तकरीबन तकरीबन 20% वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वो वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है यह स्मूध केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे सा जुड़ गया अलोक जी यह फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बहुत ज़्यादा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कमपिटीटिव रहे हैं अगर पिशली बार के वी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजी पी का वोट अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रिस का दोनों को मिला लें तो बहुत जदा फर्ख नहीं था इतना जरूर है किभी कल हमारे कैंडिदेट डिकलियर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आमादमी पार्टी के कैंडिडेट्स पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है के साथ में से छे कैंडिडेट्ट बीजेपी को अपने बदलने पड़े है और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट्ट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहाँ तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टक्कर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाओं में परिस्तिती बदलेंगी और साथों की साथों सीटें इंडिया गटवर जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको ओपीनियन पोल में वहाँ पर छे सीटों का नुकसान हो रहा कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्तन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं कुछ मैं उसमें भी जोड़न हैं इनको अंदर डालिए पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गटबंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने दे बिहार पे थोड़ा और यह आपसे पूछना चाहता था कि वहां जाती है जन्गर्णा क्या फेल हो गया क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से जग्विंदर जी बिल्कुल यह प्रत्यक्ष है कि जातिय जग्विंदर को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग यह देश का पिछड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछड़ों से कोई हितेशी नहीं है यह तो परिवारवादी पार्टी ह यह कहां पिछड़ों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है यह तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावद तो कर नहीं सकती तुम बिहार के अंदर चोड़ी मैं तो कैसे बात करेंगे फिर अम मैं यह तो आप चा अब पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनतर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजहान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजहान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदर शासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 79 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पूल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस सर्वे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे वो आगा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाते हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादरनगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षडीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक 2024 का Final Opinion Pole और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिया के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए, एंडिया जो गट बंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी, दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसरा रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं उत्तर भारत के 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के कली एनाउस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से इलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद शुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अब दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 60-70% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोगसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लिट वोट पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फिजदी वोट हर बार विधानसभा और लोगसभा शनाओ में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूकी आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे सा जुड़ गया देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ के दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है के पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कमपिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजीपी का वोट परसंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंड़ेट डिकलेर हुएं तीन कैंड़ेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंड़ेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े है और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद बीजेपी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही है तो मैं कहूँगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पॉल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है इस परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इडिया अगरता जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको ओपीनियन पॉल में वहां पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पॉल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिनता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोडना चाहूँगा देखिए जो विरोधा बास ग्राउंड लेवल पर आमाद्मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी शड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रष्टाचारी है पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गडवन्दन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हा पाता है जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही छीन करके ले गए सिदार जी मैं आपसे बिहार का सवार पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए मैंने बिहार का जवाब देकर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कोई जोड़ना चाहता हूँ अगर आपके अनुमती नीया है तो मैं नहीं जोड़ूँगा नहीं मैं बिहार पे थोड़ा और ये आपसे पूछना चाहता था कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषडों से कोई हितेश ही नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहां पिषडों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावा तो कर तुम बिहार के अंदर छोड़ी मैं तो कहते हैं अब मैं यह तो आप चार राजी और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अंकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे अब मैं आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकेंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजहानों में सबसे पहले दिली में NDA की तरफ रुजहान जूक रहा है गोवमें NDA और इंडिया गठबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदरशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियों में रेडी है अगलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है अन्डिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की अब बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे वूँ आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगण NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन दूइब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चस्प है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सरवे है यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए इंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटें इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम ब पूल रहा है, साथ की साथ जो लोग सभाकी सीटें दिल्ली में हैं, वो NDA के पास जाती हुई नसर आ रही है। दिखाएंगे, लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं। अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल कर आ रही हैं। अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं। सबसे पहले, यश्वंत जी आपने सारा ये सरवे करवाया, जमीन पर रहे, आपकी अलग-लग टीमें गई। राजधानी से शुरू करते हैं, क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना, कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने। पहली बात तो यह कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के कली अनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरभाग के से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस एंटी कॉंग्रेस है तो जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेर हमारे पिछले मूड अब दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इत विधानसबा सीटों का अंतर है वोट शेर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लिट वोट पढ़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शूनने के बाद में सर सर तीन फिर साथ सूनने फिर 65 मार्च तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 अर बार विधानसबा और लोकसबाद शिनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वो वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गय इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोक जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों के अंगल से बहुत ज़्यादा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज देखने को मिली है कि सात में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद बीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वा से आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ इस जो उपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूं और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की साथों सीटे इंडिया ग आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिया के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पर जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं कुछ मैं उसमें वी जोड़ना चाहूंगा देखिए जो विरोधाबास ग्राउंड लेवल पर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े बरष्टाचारी है कहा क धर्ती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए अब दिल्ली पहुंच गए जवाब देकर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कोई जोड़ना चाहता हूँ अगर आपके अनुमती नीया तो मैं नहीं जोड़ूगा आपके लिए आप से पूछना चाहता था कि वहाँ जाती है जनगर्णा क्या फेल हो गया क्या वो फार्मूला नहीं चला क् ज्रागविंदर जी बिल्कुल यह प्रत्यक्ष है कि जाती है जगविंदर को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग यह देश का पिषड़ा वर्ख जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषडों से कोई हितेशी नहीं है यह तो परिवारवादी पार्टी है, यह कहां पिशडों की, सोशितों की, वंजितों की, दलितों की बात कर सकती है, यह तो राहूल बाबा की बात कर सकती है, प्रियंका दीदी की बात कर सकती है, इसके लावा तो कर नहीं सकती, तो बिहार के अंदर छोड़ी मैं तो कहते हैं नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल, पब्लिक इंटरस्ट माला पट्याल, लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूं। अब पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा, पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं। अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा, कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है, यानि साफ पिक्चर आ चुकी है लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा, जिनके रुजान आज शाम पांच मजे से ABP न्यूस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है, गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है, 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं, यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से अपिनियन पूल, असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं, ये अब तक आप देख चुके हैं, हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है, इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएग और 6 केंदर शासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं, अखिलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए, फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पूल आप देख रहे हैं, आप बात कर लेते हैं, असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है, जरा उस पर नजर डालिए, देखिए आपके सामने जो आंकड़ा है, एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, ज 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है, इस सर्वे के मताबिक पोल और गोवा में क्या है आकड़ा, ये जरा आप नजर डालीजिए, बात हम कर रहे हैं, गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुई नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है, तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चस्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हु बिहार में आप देखिए, इंडिये जो गटबंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो 7 सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है, अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है, और अब बात क के सामने धीरे धीरे आएंगे, राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां कि इसके खाते में कितनी सीटे जाती हुई नजर आ रही है, वो आप देखिए, इंडिये साथ सीटे जीतता हुई नजर आ रहा है, जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें, तो शुन य लेकिन बाकी चार राज़ों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं, एबीपी न्यूज के फाइनल ओपीनियन पॉल की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं, अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं, लेकिन राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे, सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा, तुष्थी करण की राज़निती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा, करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा, ये बड़ टीमें गई, राज़धानी से शुरू करते हैं, क्या राज़धानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना, कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में, और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने, पहली बात तो य कैंडिडेट्स के इतर भी देखे, मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में, आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है, तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है, वो साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ दोनेशन में, डेश के मूड में हमने दिखाया था, वो भी लगबग इतना ही था, छट जे साथ इस परसेंट, ये अलग अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था, साथ में आएंगे तो भी उतना ही है, इसमें सीट दर सीट कुछ असर पढ़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पढ़ेगा, लेकिन यहां तक लोकसभा और विधान सबा सीटों का अंतर है, वोट शेयर का अंतर है, दिल्ली एक स्विंग स्टेट है, यहां स्प्लिट वोट पढ़ रहा ह दस साल से हमने देखा, साथ शून्य के बाद में सर सरतीन, फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च, तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी वोट हर बार विधान सबा और लोकसभा शनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में यह ऐसा पार्टी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है, इसलिए वोट केवल चूकी आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया, इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा, यह भी नहीं होगा, और जो वोट दूसी साइट से आम निकाल कर लाए हैं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े. आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं था, इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे, अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है, तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है, लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि सात में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं, और उसका सीधा सीधा कार से आज सिक्षा देख लीजे, चाहे स्वास देख लीजे, देश की राजधानी है, कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी, लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ, यहां तक के दिल्ली most polluted city हो गई, उसके बाद भ सिदार जी, बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया, जेडियू का साथ जोड़ लिया, लेकिन मालूम है आपको, उपीनियन पोल में वहां पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी, ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे, वो निश्यत रूप से भारती जिल्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं कुछ मैं उसमें भी जोड़ना चाहूँगा देखी जो विरोधाबास ग्राउंड लेवल पर आमादमी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी शड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े वरष्टाचारी है कहा करती थी कि ये शराब घोटाले के किंक पिन है इनको अंदर डालिये पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ हाथ मिलाना पड़ गया गटबंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धर्ती पे खड़े होकर के अरविंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही छीन करके ले गए सिदार जी मैं आपसे बिहार का सवाल पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए जाती है जगणणणा को लेकर के जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग यह देश का पिषड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषड़ों से कोई हितेश ही नहीं है यह तो परिवारवादी पार्टी है यह कहां पिषड़ों की सोशितों की वंजितों की दलितों की बात कर सकती है यह तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावा तो कर नहीं सकती तुम बिहार के अंदर छोड़ी मैं तो कैसा जिन राजी आप से बात करेंगे फिर अब मैं ये तो आप चार राजी और छे केंदर शांसित प्रदेशों का जो अब तक कहा अंकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल पब्लिक इंटरस्ट मला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूँ आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मध्यपरदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं भारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है, तीनों राजियों में लोकसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंद्र शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से एबीपी नियूस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में अंडिये की तरफ रुजान जुक रहा है गोवा में अंडिये और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है चै केंडर शासित परदेशों में अंडिये की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि अंडिये की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में अंडिये की तरफ और बिहार में भी अंडिये की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदर शासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदर शासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पूल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम किये और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नज़र आ रही हैं असपन नज़र डालिए देखिए आपके सामने आखड़ा है NDA के खाते में 12 सीटे जाती हुई नज़र आ रही है तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है यह देखिए मेरे पीछे वुँ आखा आपके सामने है अनमान की सीट NDA के खाते में जाते हुई नजर आ रही है, चंडिगड NDA, दादर नगर हवेली NDA, ढमनद्वीब NDA लक्षधीब, इंडिया गट बंधन और पुदुचेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नज़र आ रही है, इस सर्वे के मताबिक 2024 का final opinion poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुआ नजर आ रहा है कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चासप है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुए दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं जिख रहे हैं जो कि करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गडबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभागी सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है घूअ में एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला ताई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना मद्यप्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजिनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्टरी में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल कर आ रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनाउस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जेतनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब केंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शनौव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूक ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है अगर पिशली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं था इतना ज़रूर है किअबी कल हमारे केंड़ीड डिक्लेयर हुए تین केंड़ेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कांड़ीडेस पहले ही डिक्लेयर हो चुके थे अब बात आती है कि गर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहाँ पर रहा है तो 93 के बा वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्दों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजे पी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी र कारता हूं और कांटे की टक्कर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाओं में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटे इंडिया गटवर्नेस में बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड लिया लेकिन मालू मैं आपको उपीनियन पोल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारतिय जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बा उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रश्टाचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घोटा ले के किंक्पिन हैं इनको अंदर डालिए पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ हाथ मिलाना पड़ गया गटबंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैटर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अर्विंद जोड़ना चाहता है अगर आपके अनुमती नहीं है तो मैं नहीं जोड़ूंगा आपके आपसे पूछना चाहता था कि वहां जाती है जन्गर्णा क्या फेल हो गया क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उससी साथ से देखिए जगविंदर ज यह कहां पिषडों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है यह तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावा तो कर नहीं सकती तो बिहार के अंदर चोड़ी मैं तो कैसे बात करेंगे फिर अम मैं यह तो आप चार का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूं। आप पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा। पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदरशासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं। अब मैं आपको हर्याना, और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा। कल भी आपने 116 सीटों पर रुजहान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है। यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके परियाना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की हैं। तीनों राजियों में लोकसवा की 50 सीटे हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंद्र शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अफडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP News पर दिखाये जा रहे हैं। की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है। इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा। उतसे पहले मैं आपको 4 राजियों और 6 केंद्र शासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूं जिनके रुजहान अब तक बताए जा चुके है बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंद्र शासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं। अखिलेश आप 4 मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण। इंडिया अलाइन्स की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही हैं। AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं। NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है। 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए। बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है। NDA के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है। तो सीवोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशाड़ा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं। बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है। जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही हैं। साथ सीटे जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है। साथ की साथ जो लोग सभा की सीटे दिल्ली में हैं वो एंडिये के पास जाती हुई नजर आ रही है। गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है। लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं। ABP News के फाइनल ओपिनियन पॉल की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं। अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं। लेकिन आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं। उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजिनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं. अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं. सबसे पहले, यश्वन्त जी, आपने सारा ये सर्वे करवाया, जमीन प के पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कल ही एनौस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है. तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा. अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी बात वैसे नहीं बोलेंगे. लेकिन कंडिडेट के इतर बीदे के मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में. आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है. तो जेतनी बार भी ल आधार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है. क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेर हमारे पिछले मूड अब दोनेशन में, डेश के मूड में हमने दिखाया था, वो भी लगबग इतना ही था, छजज़े साथिस परसेंट. य एक स्विंग स्टेट है, यहां स्प्लिट वोट पढ़ रहा है, दस साल से हमने देखा, साथ शूनने के बाद में सर सर तीन, फिर साथ सूनने फिर फिर पैंसट मार्च, तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीज़दी वोट, हर बार विधान सभा और लो इसका गडबंदन हो गया, इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा, यह भी नहीं होगा, और जो वोट दूसी साइट से आमादमी पार्टी को मिलना चाहिए, वो भी उसे मिल जाएगा, ऐसा भी मुझे लगता है, यह स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है। कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया, अलोक जी यह फाइदा होता नहीं दिख रहा है, रुजान किस तरफ जा रहे हैं, आपने भी कुछ अपनी कैल्कुलेशन की होगी, आप सहमत है इससे या नहीं, कोई और चीज आप निकाल कर लाएं हैं, जो हमार वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो, वोट बैंक भी अगर रहे हैं, तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं, अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें, पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद तो बीजीपी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें, तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था, इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं, तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैं अपने बदलने पड़े हैं, और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है, वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए, उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी, वो नहीं उठाई, और जब आती है बात मुद्दों की, कॉर्परेशन मे भी 15 साल बाद भीजे पी हटी है यहां पर, और पूरी तरह से जिस तरह से, आज सिक्षा देख लीजे, चाहे स्वास देख लीजे, देश की राजधानी है, कम्या आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी, लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल् कर है, देखिए अभी तो बहुत समय है, डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है, परिस्तिती बदलेंगी, और सातों की सातों सीटे इंडिया अगर्वनेस में देखिए, बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया, जेडियू का साथ जोड़ लिया, ले अभी इसको चिंतन करेंगे बाद में, कि हमारे जो अनालिसिस हुआ था, वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया, तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ, पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे, तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोड़ना पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया, गटबंदन करना पड़ गया, पर क्या वास्तव में कैटर कभी साथ हापाता है, जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अरविंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की, और दिल्ली का तो सब कुछ ही छीन करके ले गए, जिदार जी मैं आपसे बिहार का सवाल पूछ रहा था, आप दिल्ली पहुंच गए, मैंने बिहार का जवाब देखर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कुछ जोड़ना चाहता जी आपको लेखर के, जिस प्रकार का एक नरेटिव विल्डिंग, ये देश का पिछड़ा वर्क जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछडो से कोई हितेशी नहीं है, ये तो परिवारवादी पार्टी है, ये कहां पिछडो की सोशितों की, वंचितों की, दलितों की ब कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावा तो कर नहीं सकती तुम विहार के अंदर चोड़ी मैं तो पहले रही है आप से बात करेंगे फिर अम मैं यह तो आप चार राजी और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अंकड़ा देख चुके हैं उस चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और छे केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 116 सीटों पर रुजहान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंद्र शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजहान नजरा रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजहान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि एंडिये पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुई नजर आ रहा है कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है एक-एक से मुकाबल करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए इंडिये जो गटवंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुए नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाये तो साथ सीटें इनके खाते में जाती हुए दिख रही है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे-धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए अगर हम इंडिया गड़बंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है, साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में हैं, वो NDA के पास जाती हुई नसरा रही है गोवें NDA और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है, लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने? पहली बात तो यह कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुर्भागे से इलक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देके मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो 20 सीज साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अब दोनेशन में देश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 6-7% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें स स्प्लीट वोट पढ़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सथ तीन फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी वोट हर बार विधान सबाव लोग सबाच शनाव में बीजेपी और आम आदम के में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये स्मूद कैमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोग शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोग जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शक अगर पिशली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजी पी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नही है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिलिये के साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण ये है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साब पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ इस जो ओ कारता हूं और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाओं में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इंडिया अगर्ण जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लेकिन मालू मैं आपको उपीनियन पोल में वहाँ पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे अब कुछ महिने पहले ही कौंग्रेंस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफेरेंस करती थी शडोकों पो तरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रलश्टाचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घुटा लेके किंक पिन हैं इनको अंद पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए आज या बिहार का सवाल पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से देखे जग्विंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जग्विंदर को ले करके जिस प्रकार का एक narrative building ये देश का पिछडा वर्ग जानता है कि Congress Party को पिछडों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहा पिछडों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती इसके लावा तो कर नहीं सकती तो बिहार के अं आप से बात करेंगे फिर अब मैं ये तो आप चार राजी और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहां कड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल पब्लिक इंटरस्ट माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूँ आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP नीउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 89 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए, देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIU DF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस सर्वे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है यह देखिए मेरे पीछे वो आंका आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाते हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन दूइब NDA, लक्षदीप इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक 2024 का Final Opinion Poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो ये सर्वे है ये क्या इशारा करता है बिहार को लेकर ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गडबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसरा रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रही है ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे है अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने है लेकिन आपको हर्याना मद्यपरदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे है उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही है अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के कली एनाउस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से इलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले mood of the nation में देश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 6-7-7 परसेंट ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें seat दर seat कुछ असर पड़ेगा तो अब candidate come को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोगसबा और विधानसबा सीटों का अंतर है वेब वोट शेर का अंतर है दिल्ली एक swing state है यहां split vote पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर 65 तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फिजदी वोट हर बार विधानसबा और लोगसबा शनाओ में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में ये ऐसा anti-congres वोट है जो दोनों के बीच में swing करता रहता है इसलिए वोट केवल चूकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोग शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोग जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज़ आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट पर्सेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महीने के करीब दि सीटों का नुकसान हो रहा है आपको कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्टन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं कुछ मैं उसमें भी जोड़ पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गटबंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी सिदार जी मैं आपसे बिहार का सवार पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए मैंने बिहार का जवाब देखर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कोई जोड़ना चाहता हूँ अगर आपके अनुमती नहीं है तो मैं नहीं जोड़ूँगा जाती है जगविंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जगविंदर को लेकर के जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिछड़ावर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछड़ों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनतर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP News पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोवा में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है चै केंद्रशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको चार राजे और छे केंद्रशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुज़ान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और छे केंद्रशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अगलेश आप चार मिनिट में 79 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल उपीनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है अन्डिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस तरवे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखे मेरे पीछे वो आगा आपके सामने है अन्डमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सरवे के मताबिक 2024 का Final Opinion Pole और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुआ नजर आ रहा है कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है अंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुए दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सरवे है ये क्या इशारा करता है बिहार को लेकर ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो 7 सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना मद्यपरदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत के 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनाउस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबाग इसे एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी को चला जाता है वो विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अब दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग विधान सबा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लिट वोट पढ़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी वोट हर बार विधान सबा और लोगसबाद शिनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में ये ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वो वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का या अलोग जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज़ आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़ए देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कफी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कही ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहां पर और पूरी जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूं और कांटे की टकर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाओं में परिस्तिती बदलेंगी और साथों की साथों सीटें अगर जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको ओपीनियन पोल में वहां पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो अनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोडना चाहूँगा देखिए जो विरोधा बास ग्राउंड पर आमाद्वी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे प्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए अब बिहार का सवार पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए जिस तरह से हम देख रहे हैं उससी साथ से देखिए जग्विंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जग्विंदर को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिषड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषड़ों से लेकिन आज मैं फिर से पुब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरू अब पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मध्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मध्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकेंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनतर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजहान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजहान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदर शासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 79 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पूल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस सर्वे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे वह आगा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादरनगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षडीप इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुआ नजर आ रहा है कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो ये सर्वे है ये क्या इशारा करता है बिहार को लेकर ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं जिवान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके कहाते में कितनी सीटे जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटे जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गड़बंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटे दिली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसरा रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना, मद्यपरदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़ए क्या मानिया आपने? पहली बात तो यह कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से इलक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर बीदे के मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जेतनी बार भी लोग सबात चुना होता है वो 20 को चला जाता है विदान सबात शुना होता है तो वह आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब यह साथ में लड़ रहे हैं तो वह दो दुनी चार वला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो व पड़ेगा तो अब केंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विदान सबा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लिट वोट पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर त बीच में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आमादमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा यह भी नहीं होगा और जो वोट दूसी सा होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज़ आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के एंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कही ज़्यादा फर्क नहीं था। इतना जरूर है कब भी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हूँए थीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आमादमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे। अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि 7 में से 6 कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो 6 कैंडिडेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद बीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राज हुँगा कि मैं विनमरता के साथ इस जो उपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटे इंडिया अग्षा जी बिहार मे आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड लिया लेकिन मालू मैं आपको उपीनियन पोल में वहाँ पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे और आमाद मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारन नहीं जा सकता अब कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के ट्रेस कानफरेंस करती थी सडखो पर अतरती थी और कहती थी अरविंद केजरीवाल सबसे बड़े बर कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए आज यह आप से बिहार का सवाल पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए जगमेंदर जी बिल्कुल यह प्रत्यक्ष है कि जातिय जगमेंदर को ले करके जिस प्रकार का एक नरिटिव बिल्दिंग ये देश का पिछड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछड़ों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहा पिछड़ों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहूल बाबा की बात कर सकती है, प्रियंका दीदी की बात कर सकती है, इसके लावा तो कर नहीं सकती है। पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं। बता चुके हैं, अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़की है, तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा, जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP नीउस पर दिखाये जा रहे हैं। इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है, गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है। 6 केंदरशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजहान आ रहे हैं, यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपीनियन पूल। असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजहान नजर आ रहे हैं, ये अब तक आप देख चुके हैं। हर्याना मद्यप्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है। इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ, जिनके रुजहान अब तक बताए जा चुके हैं। बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं। अखिलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण। तो फाइनल ओपिनियन पूल आप देख रहे हैं, आप बात कर लेते हैं, असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही हैं। 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही हैं इस सर्वे के मुताबिक। और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए, बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है। तो सीवोटर का जो ये सर्वे है, ये क्या इशारा करता है बिहार को लेकर, ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं। बिहार में आप देखिए, एंडिये जो गटबंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है, अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है। हम बात करें यहाँ किसके खाते में कितनी सीटे जाती हुई नजर आ रही है, वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटे जीतता हुई नजर आ रहा है, जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें, तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है, साथ की साथ जो लो जुके हुई दिख रहे हैं, ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं, अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं, लेकिन आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे, लेकिन 69 सीटों की कमबैक करा पाएंगे, सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरूवी करन होगा, तुष्थी करन की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा, करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा, ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक क करते हैं, क्या राजधानी में, कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना, कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में, और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़ए क्या मानिया आपने? पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के कली एनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है, तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा, अब दुरभागे से, इलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे, लेकिन कंडिडेट के इतर भी देखे, मौलिक रूप से कंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में, आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेस एंटी कॉंग्रेस है, त जब ये साथ में लड़ रहे हैं, तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है, क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेर हमारे पिछले मूड अफ देनेशन में, डेश के मूड में हमने दिखाया था, वो भी लग लोग सबा और विधान सबा सीटों का अंतर है, वोट शेर का अंतर है, दिल्ली एक स्विंग स्टेट है, यहां स्प्लिट वोट पढ़ रहा है, दस साल से हमने देखा, साथ शून्य के बाद में सर सर तीन, फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च, तो यह राज्य ऐसा है, ज जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है, इसलिए वोट केवल चूंकि आमाद्मी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया, इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा, यह भी नहीं होगा, और जो वोट दूसरी साइट से आमाद्मी पार्टी को मिलना च जैसे या नहीं कोई और चीज़ आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है, लेकिन दिल्ली कफी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के एंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो, वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो क बहुत ज़दा फरक नहीं था, इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेयर हूएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही डिकलेयर हो चुके थे, अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यह यहां पर रहा है, तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है, लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से 6 कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं, और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो 6 कैंडिडेट जो है, वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए, उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी, वो नहीं उठाई, और जब आती है बात मुद्धों की, कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहां पर, और पूरी तरह से जिस तरह से, आज सिक्षा देख लीजे, चाहे स्वास द तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है, इसको मैं नकारता हूँ, और कांटे की टककर है, देखिए अभी तो बहुत समय है, डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है, परिस्तिती बदलेंगी, और सातों की सातों सीटे हुए, सिदार जी, ब किहार के परिणाम जो आएंगे, वो निश्यत रूप से भारती जिनता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे, कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में, कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था, वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट ह पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे, तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोडना चाहूंगा, देखी जो विरोधा बास ग्राउंड लेवल पर आमादमी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है, उसको नकारा नहीं जा सकता, अभी कुछ महीने पहल सुरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया, गडवन्दन करना पड़ गया, पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है, जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अरविंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस जिदार जी मैं आपसे बिहार का सवार पूछ रहा था, आप दिल्ली पहुंच गए? जिस तरह से हम देख रहे हैं उससी साथ से. प्रदेशों का जो अब तक कहां कड़ा देख चुके हैं, उसकी बात हम कर रहे थे. और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा, कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है, यानि साफ पिक्चर आ चुकी है, रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं. अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़की है, तीनों राजियों में लोकसवा की 50 सीटे हैं. लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा, जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP News पर दिखाये जा रहे हैं. इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है, गोवा में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है, छै केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजहान आ रहे हैं, यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है, पूरी तरह से ओपिनियन पूल, असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजहान नजर आ रहे हैं, ये अब तक आप देख चुके हैं, हर्याना मद्यप्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी ह इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा, उससे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ, जिनके रुजहान अब तक बताए जा चुके हैं, बिहार, असम, दिल्ली, गोआ और 6 केंदरशा इसकी पूल आप देख रहे हैं, आप बात कर लेते हैं, असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही हैं, जरा उस पर नजर डालिये, देखिए आपके सामने जो आखड़ा है, एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जबकि इंडिया सीटे जीती हुई नजर आ रही है, इस सर्वे के मुताबिक, केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं, किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है, ये देखिए मेरे पीछे हुऊ आख़ा आपके सामने है, अन्दमान की सीट एंडिये के खाते में जाती हुई नज आ रही है, इस सर्वे के मुताबिक, दोहजार चॉबिस का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए, बात हम कर रहे हैं, गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुई नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है, तो यहाँ पर आप द क्या इशारा करता है बिहार को लेकर, ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं, बिहार में आप देखिए, इंडिये जो गटबंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटें इनके खाते में जाती अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है, और अब बात कर लेते हैं, देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं, हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है, अब आकड़े आपके सा अब ने धीरे धीरे आएंगे, राजधानी दिल्ली की हम बात कर रहे हैं, किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही हैं, वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है, जबकि अगर हम इंडिया गडबंधन की बात कर लें, तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है, साथ की साथ जो लोग सभा की सीटें दिल्ली में हैं, वो एंडिये के पास जाती हुई नसरा रही है, गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है, लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडि प्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे, लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं, उत्तर भारत की 180 सीट में एंडिये क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सन ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं. अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं. सबसे पहले, यश्वन्त जी, आपने सारा ये सर्वे करवाया, जमीन पर रहे, आपकी अलग-लग टीमें गई. राजधानी से शुरू कर इसके जो है वो कल ही अनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है. तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा. अब दुरबाग इसे एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं, इसलिए हम कोई गलत बात वैसे न कॉंग्रेस है. तो जितनी बार भी लोग सबात चुना होता है, वो बीस सीजदी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है, विदान सबात चुना होता है, तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है. अब जब ये साथ में लड़ने हैं, देश के मूड में हमने दिखाया था, वो भी लगबग इतना ही था, 60-70%. ये अलग-अलग लड़ रहे थे, तब भी उतना ही था, साथ में आएंगे तो भी उतना ही हैं. इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा, तो अब कैंडियेट कम को देखना पड़ेगा, लेकिन यहां तक लोगसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है, वेवोट शेयर का अंतर है, दिल्ली एक स्विंग स्टेट है, यहां स्प्लिट वोट पड़ रहा है, दस साल से हमने देखा, साथ शून्य के बाद में सर सर तीन, फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च, तो ये करता रहता है, इसलिए वोट केवल चूंकि आमादमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया, इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा, ये भी नहीं होगा, और जो वोट दूसी साइट से आमादमी पार्टी को मिलना चाहिए, वो भी उसे मिल जाएगा, ऐसा भी मुझे लगता, ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है, कॉंग्रेस के अलोग शर्मा जी मारे साथ जुड़ गया, अलोग जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है, रुजान किस तरफ जा रहे हैं, आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी, आप सहमत हैं इसे या नहीं, कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे, इस नुकसान की बज़े, देखें पटियाल जी, मैं समझता हूँ के दिल्ली जो है, वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है, लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है, क मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी, तो बीजी पी का वोट पर्सेंटेज, अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें, तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था, इतना जरूर है, कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं, तीन कैंडिडेट, साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं, और उसका सीधा सीधा कारण ये है, कि वो छे कैंडिडेट जो है, वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए, उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी, वो नहीं उठाई, और जब आ यहां तक कि दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सीटी हो गई, उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं, तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है, इसको मैं नकारता हूँ, और कांटे की टकर है, देखिए अभी तो बहुत समय है, डेड़ महिने के करी देखिए जगविंदर जी, ओपीनियन पोल अपना एक आकड़ा दिखाता है, और बिहार के परिणाम जो आएंगे, वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे, कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद मे कि हमारे जो अनालिसिस हुआ था, वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया, तो उसमें क्या परिवर्तन हुआ, पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे, तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोडना चाहूँगा, देखिए जो विरोधा बास ग्रा पूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया, गडवन्दन करना पड़ गया, पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है, जिस दिल्ली की धर्ती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पा ब़ाता था, कि वहां जाती है, जैनल गडव्दन क्या वेल हो गया, कि वो फार्मूलर नहीं चला क्या, जिस तरह से हम देख रहे हैं, उस साथ ही, देखे, जगन्दर जी बिलकूल यह प्रत्यक्ष है, कि जाती जगन्दन को लेकर के जिस प्रकार का ainto an narrative building, ये देश का पि आप से बात करेंगे फिर अब मैं ये तो आप चार राजी और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है अब मैं आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मध्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मध्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 9 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजहान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजहान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजहान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप चार मिनिट में 79 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पूल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस सर्वे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे वो आगा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाते हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादरनगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षडीप इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का Final Opinion Pole और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो ये सर्वे है ये क्या इशारा करता है बिहार को लेकर ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए NDA साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभा की सीटें दिल्ली में है वो NDA के पास जाती हुई नसरा रही है गोवें NDA और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें guest के reactions लेने हैं लेकिन आपको हर्याना मद्यप्रदेश और राजिस्थान की picture दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की fight देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत के 180 सीट में NDA clean sweep कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का come back करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरूवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना vote किधर swing होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे opinion पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट reaction लेते हैं सबसे पहले यश्वन्त जी आपने सारा ये survey करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में Congress और आम आदमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया अपने? पहली बात तो यह कि उनके Candidate Congress के जो है वो कली अनौस हुए और हमारा survey उसके पहले का है तो हम दो उसका एक impact देखना पड़ेगा अब दुर्भाग इसे Election Commission के notification के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी survey करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन Candidates के इतर भी देखे मौलिक रूप से contradiction है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा support base anti-BJP और आधा support base anti-Congress है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो 20 सीजडी का support base उठकर के सीधे सीधे BJP को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो vote share हमारे पिछले mood of the nation में डेश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें seat दर seat कुछ असर पड़ेगा तो अब candidate कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा seatों का अंतर है वोट share का अंतर है दिल्ली एक swing state है यहां split vote पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर 65 मार्च तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शनाओं में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में swing करता रहता है इसलिए वोट केवल चूकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दोसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये स्मूध केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया देखे पटियाल जी मैं समझता हूं कि दिल्ली वास्ताओं में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कमपिटीटिव रहे हैं अगर पिश्ली बार के भी 2019 के आँकड़े भी देखें पुल्वामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजीपी का वोट परसंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे candidate डिकलेएर हुए तीन candidate जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के candidates पहले ही डिकलेएर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहाँ पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्दों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमियां आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और का इंडियू का साथ जोड लिया लेकिन मालू मैं आपको ओपीनियन पोल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारतिय जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बा उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रश्टाचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घोटा लेके किंक्पिन हैं इनको अंदर डालिए पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गडवंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैटर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अर्विंद तो अगर आपके अनुमती नहीं है तो मैं नहीं जोड़ूगा आपके यहार पे थोड़ा और यह आपसे पूछना चाहता था कि वहां जाती है जाती है जन्गर्णा क्या फेल हो गया क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से जग्मिंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जग्मिंदर को लेकर के जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिशड़ा वर्ग जानता है कि कॉंगरेस पार्टी को पिशड़ों से कोई हितेशी नहीं है यह तो परिवारवाधी पार्टी है ये कहा पिषडो की, सोशितों की, वंचितों की, दलितों की बात कर सकती है, ये तो राहूल बाबा की बात कर सकती है, प्रियंका दीदी की बात कर सकती है, इसके लावा तो कर नहीं सकती, तुम बिहार के अंदर छोड़ी, मैं तो कहते हैं, बने रही है का सिदार जी, आप से पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदरशासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मध्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 116 सीटों पर रुजहान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंद्र शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP News पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोवा में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है चै केंद्रशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंद्रशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंद्रशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियों में रेडी है अगलेश आप चार मिनिट में 79 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फारनल ओपिनियन पूल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया आलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नज़र आ रही है 12 सीटे जीती हुई नज़र आ रही इस सर्वे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की अब बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे हुँ आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नज़र आ रही है चंडीगर NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन दूइब NDA, लक्षडीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नज़र आ रही है इस सर्वे के मुताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नज़र डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नज़र आ रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चस्प है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ द लेकर ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नज़र आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटें इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नज़र आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुई नज़र आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया पीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राज़ों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं एबीपी न्यूज के फाइनल ओपीनियन पोल की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें गेस के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना मद्यप्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 59 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत के 180 सीट में एंडिये क्लीन स्विप कर पाएगा क्या उत्तर में र करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी बड़ी बाते अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल कर आ रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सरवे करवाया जमीन पर रहे आपक के रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वजय क्या मानिया अपने पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनाउस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमने उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबाग इसे एले आधमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीस सीजदी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है वो विदान सबाद चुना होता ह अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो vote share हमारे पिछले mood of the nation में डेश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें seat the seat कुछ असर पड़ेगा तो अब candidate कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा seatों का अंतर है वोट share का अंतर है दिल्ली एक swing state है यहां split vote पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर 65 मार्च तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा चिनाओं में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में ये ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में swing करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दोसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे सा जुड़ गया देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ के दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है के पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कमपिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजीपी का वोट परसंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद बीजेपी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेंस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहाँ तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टक्कर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाओं में परिस्तिती बदलेंगी और साथों की साथों सीटें इंडिया गटार जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालूम है आपको ओपीनियन पोल में वहाँ पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो अनलिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोड़ना चाहूंगा देखिए जो विरोधा बास ग्राउंड पर आमाद्वी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे इलाधी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए जाती है जंगना क्या फेल हो गया क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उससी साथ से देखिये जगवेंदर जी बिल्कुल यह प्रत्यक्ष है कि जातिया जम्रणा को ले करके जिस प्रकार का नरेटिव बिल्डेंग ये देश का पिषड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषडों से कोई हितेश ही नहीं है यह तो परिवारवादी पार्टी है यह कहां पिषडों की, सोशितों की, वंजितों की, दलितों की बात कर सकती है यह तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावा तो कर नहीं सकती तुम बिहार के इंदर छोड़ी मैं तो पैसम चिन राजी आप से बात करेंगे फिर अब मैं ये तो आप चार राजी और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अंकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे अब मैं आपको धेश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकेंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजहान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजरा रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 79 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए, देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस सर्वे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे वो आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादरनगर हवेली NDA, दमन्दीव NDA, लक्षडीप, इंडिया गट बंधन और पुदुचेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चस्प है एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एणडिये के खाते में भी एक सीट जाती भी दिख रही है और इंडिया गटबन्धन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो ये सरवे है ये क्या इशारा करता है बिहार को लेकर ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो 7 सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गडबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग सभा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे है उत्तर भारत की 180 सीट में एंडिये क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और माजार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सब से पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने? देकि पहली बात तो यह कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुर्भाग के से इलक्षन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट के इतर भी देके मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो 20 सीजदी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है जान से बात शुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अब दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 60-70% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब कैंडियेट का हम को देखना साथ सून ये फिर 65 मार्च तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी वोट हर बार विधान सबा और लोगसबाद शनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूकी आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लाए हैं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की वजए वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट परसंटेज अगर आम आदमी यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि 7 में से 6 कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो 6 कैंडिडेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकार दानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो उपीनियन पॉल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इंडिया गवर्न जी बिहार में आपने नितिश क जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिनता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उस में भी जोडना चाहूंगा देखी जो विरोधाबास ग्राउंड लेवल पर आमाद्मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थ कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धर्ती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए जिदार जी मैं आपसे बिहार का सवाल पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए मैंने बिहार का जवाब देकर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कुछ जोड़ना चाहता हूँ अगर आपके अनुमती नहीं तो मैं नहीं जोड़ूँगा आपके नहीं कॉंग्रेस पार्टी को पिछडों से कोई हितेश ही नहीं है यह तो परिवारवादी पार्टी है यह कहां पिछडों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है यह तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावा तो कर नह नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल, पब्लिक इंटरस्ट माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूं। अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है। अब तक आप देख चुके हैं। अध्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है। इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा। अब से पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ। अब तक बताए जा चुके हैं। बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं। अगलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण। उनने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस सर्वे के मताबिक। 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा यह जरा आप नजर डालीजिए। बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुआ नजर आ रहा है। तो सी वोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं। बिहार में आप देखिए एंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटें इनके खाते में जाती हुई दिख रही हैं अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है। और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम ब पूल रहा है साथ की साथ जो लोग सभाकी सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिया और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिया की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में एंडिये क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने? पहली बात तो यह कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुर्भागे से इलक्षन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जेतनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो 20 सीजदी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे-सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोग सबाद विदान सबाद सीटों का अंतर है वोट शेर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लिट वोट पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर पैंसट माच तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी वोट हर बार विधान सभा और लोग सभा चिनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वो वोट केवल चूकी आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा यह भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है यह स्मूद कैमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोक जी यह फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़्यादा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटीटिव रहे हैं अगर पिशली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं था इतना जरूर है किया भी कल हमारे कैंड़ेट डिकलेर हुएं तीन कैंड़ेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंड़ेट्स पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से 6 कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो 6 कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्प्रेशन में भी 15 साल बाद बीजेपी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो उपीनियन पॉल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाओं में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इंडिया गटवर्न जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको उपीनियन पॉल में वहां पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पॉल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारतिय जिन्ता पार्टी और पूरे न्डिय के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बा इसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रश्टाचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घोटाले के क इनक पिन हैं इनको अंदर डालिए पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गटबंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धरती पे खड़े होकर के अर्विंद केजरिव जनगर्णा क्या फेल हो गया क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से देखिए जग्विंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जातिये जग्रणा को लेकर करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिषड़ा अब मैं ये तो आप चार राजी और छे केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अंकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल पब्लिक इंटरस्ट माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिर हूँ आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनो राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पटियाल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अफडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजरा रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है यह देखिए मेरे पीछे वो आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का Final Opinion Poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चासप है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए, एंडिये जो गट बंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी, दिल्ली की, आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें, तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है, वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना मद्यप्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजिनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़े क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर बीदे के मौलिक रूप से कंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जेतनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है वो विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शनाओ में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये स्मूद केमिस्ट्र कॉंग्रेस के अलोग शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोग जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटीटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजी पी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक अजीब चीज़ देखने को मिली है कि सात में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उस देख लिजे चाहे स्वास देख लिजे देश की राजधानी है कमियां आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भ साथों की साथों सीटे हो हैं सिदार जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालूम है आपको ओपीनियन पोल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती दिल्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिलकुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े दिल्ली का तो सब कुछ ही छीन करके ले गए अब दिल्ली पहुंच गए मैंने बिहार का जवाब देखर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कुछ जोड़ना चाहता हूँ अगर आपके अनुमती नहीं है तो मैं नहीं जोड़ूँगा आपके लिए आप से जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषडों से कोई हितेशी नहीं है यह तो परिवारवादी पार्टी है यह कहां पिषडों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है यह तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लाव पब्लिक इंट्रेस्ट माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंट्रेस्ट लेकर हाजिरूं। अब पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदरशासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं। अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा। कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है। यानि साफ पिक्चर आचुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं, अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की हैं, तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अफडेट देगा, जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं। इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है, गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है। चै केंद्रशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं, यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल, असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं, ये अब तक आप देख चुके हैं। हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है। हमको बता दीजिए फॉरण। लीड लेती हुई नजर आ रही है, 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है। केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है। ये देखिए मेरे पीछे हुऊ आख़ा आपके सामने है। अंडमान की सीट एंडिये के खाते में जाती हुई नजर आ रही है। चंडिगण एंडिये, दादर नगर हवेली एंडिये, दमन द्वीब एंडिये, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है। सर्वे के मताबिक। 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए। बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है। बिहार को लेकर ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं। बिहार में आप देखिए एंडिये जो गट बंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है। कि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है। अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है। और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुआन जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है। तरीके से दिल्ली की पहचान भी है। अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे। राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही हैं। आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गडबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है। साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में हैं वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है। लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं। उत्तर भारत की 180 सीट में एंडिये क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वन्त जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने? पहली बात तो यह कि उनके कंडिड़ेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से इलक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर बीदे के मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो 20 सीज इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ़ दोनेशन में देश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 6-7-7 परसेंट यह अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उ वोट पढ़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी वोट हर बार विधान सबाव लोग सबाच शनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी क के पीच में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वो वोट केवल चूकी आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा यह भी नहीं होगा और जो वोट कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज़ आप निकाल कर लाएंगे जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के एंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कही यह बैंसे बीजैपी और आमदमी पार्टी क के के कैंडिडेट पहले ही डिक्लेर हो चुके थे अब बात आती है कर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो नाइंटीठी के बाद तो सरकार नहीं बनी हैं लेकिन से चे कैन्वार चीज़ को मिले है कि की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद बीजे पी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमियां आम आदमी पार्टी की गव पीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और साथों की साथों सीटे इंडिया गट्वन जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिय जेडियू का साथ जोड लिया लेकिन मालू मैं आपको उपीनियन पोल में वहाँ पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे आमाद मी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े और दिल्ली का तो सब कुछ ही छीन करके ले गए। शिदार जी मैं आपसे बिहार का सवार पूछ रहा था, आप दिल्ली पहुंच गए। जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से। प्रदेशों का जो अब तक कहां कड़ा देख चुके हैं, उसकी बात हम कर रहे थे। और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा, कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है, यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं, बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़की है, तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा, जिनके रुजहान आज शा 6 केंदर शासित प्रदेशों में, NDA की तरफ से रुजहान आ रहे हैं, यनि NDA की तरफ में उड़ा हुआ है, पूरी तरह से ओपीनियन पूल, असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजहान नजर आ रहे हैं, ये अब तक आप देख चुके हैं, हर्याना, मद् प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है, इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा, उतसे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदर शासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाहता हूँ, जिनके रुजहान अब त प्रद सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए, फॉरण NDA पूरी तरीके से लीड लेती हूँ नजर आ रही है, 12 सीटे जीती हूँ नजर आ रही है, चंडिगड एंडिए, दादर नगर हवेली एंडिए, दमन्द्वीब एंडिए, लक्षर दीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड ले आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे हैं गोवा की वहां पर कौन जीता हुआ नजर आ रहा है कौन आगे दिख रहा है तो यहां पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास ये क्या इशारा करता है बिहार को लेकर ये अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए इंडिये जो गटबंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलायंस की बात की जाए तो साथ सीटें इनके खाते में जाती हुई अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए अगर हम इंडिया गडबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिया के पास जाती हुई नसरा रही है गोवें एंडिया और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिया की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वन्त जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमाद्मी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़ए क्या मानिया आपने पहली बात तो यह कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुर्भागे से इलक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जेतनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीस इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अब दोनेशन में देश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 6-7-7 परसेंट यह अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतन आई हैं इसमें सीट दर सीट कुछ असर पढ़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पढ़ेगा लेकिन यहां तक लोगसबा और विदान सबा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लीट वोट पढ़ रहा है दस साल से हमन और आम आदमी पार्टी के पीच में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा यह भी नही आप जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज़ आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के एंगल से बहुत ज़्यादा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कह बहुत ज़्यादा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कंडिडिट डिकलेर हुए तीन कंडिडिट जब्कि बीजेपी और ağम आदमी पार्टी के कंडिडिट पहले ही डिकलेर हुछे थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जन्ता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक कि दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टकर है देखिए अभी तो पॉल में वहां पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आकड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिनता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो अनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं कुछ मैं उ सबसे बड़े ब्रष्टाचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घोटाले के किंग पिन हैं इनको अंदर डालिये पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गटवंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी धर्ती पर खड़े होकर के अर्विंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए अब दिल्ली पहुंच गए मैंने बिहार का जवाब देखर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कोछ जोड़ना चाहता हूँ अगर आपके अनुमती नहीं है तो मैं नहीं जोड़ूँगा ये देश का पिछड़ावर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछड़ों से कोई हितेशी नहीं है, ये तो परिवारवादी पार्टी है, ये कहां पिछडों की, सोशितों की, वंचितों की, दलितों की बात कर सकती है, ये तो राहूल बाबा की बात कर सकती है, प्रिय अब मैं आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की हैं तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP नीउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है गोवा में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदरशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अगलेश आप चार मिनिट में 79 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है अन्डिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस तरवे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे वो आखा आपके सामने है अन्डमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगण NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन दूइब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सरवे के मताबिक 2024 का Final Opinion Pole और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिया के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए, एंडिया जो गट बंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी, दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं एंडिये क्लीन स्विप कर पाएगा क्या क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करन होगा तुष्थी करन की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़ा क्या मानिया अपने पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनाउस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमने उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जентेनी बार भी लोग सबस चुना होता है वो 20 सीज़्धी का सपोर्ट बेस उठकर के सीथे सीथे बीजेपी को चला जाता है वो विदान सबस चुना होता है तो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब केंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वेवोट श तकरीबन 20% वोट हर बार विधानसभा और लोकसभा शिनाव में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वो वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोक जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाह रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कम्पिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजी पी का वोट पर्सेंटेज अगर आम आद तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित हु कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सीटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही है तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता क के साथ इस जो उपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूं और कांटे की टक्कर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इंडिया गटर जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको उपीनियन पोल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे देखिए जो विरोधाबास ग्राउंड लेवल पर आमादमी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी पर कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रष्टाचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घोटाले के किंक पिन है इनको अंदर डालिये पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गटबंदन करना पड़ गया प जवाब, जगविंदर जी आपको कहा है, मैं दिल्नी में कोई जोड़ना चाहतु कि आपकी अनुमती निया है तो मैं नहीं है ये आपके पूछना चाहता था, कि वहां जाती है, जाती है जननगोर्णा क्या फेल हो गया, क्या वो फार्मूला नहीं चला क्या, जिस तरह से ह देख रहे हैं उसी साथ से देखिए जगविंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जगविंदर को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिछड़ावर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछड़ों से कोई कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहां पिछड़ों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहूल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका दीदी की बात कर सकती है इसके लावा तो कर नहीं सकती तो बिहार के अंदर चोड़ी मैं तो चलिए बन पुलिक इंट्रेस्ट माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंट्रेस्ट लेकर हाजिरूं। सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानी साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनतर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं। इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है, गोवा में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है। इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा, उससे पहले मैं आपको चार राजे और छे केंदरशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाहता हूं, जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं। बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और छे केंदरशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं। अगलेश आप चार मिनिट में 79 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण। शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं। अगलेश पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है। 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस तरवे के मुताबिक। केंदर शासित प्रदेशों की अब बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही हैं। यह देखिए मेरे पीछे वूँ आखा आपके सामने है। अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है। चंडीगण NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है। इस सरवे के मुताबिक। दो हज़ार चौबिस का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए। बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है, एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है, और इंडिया गटबंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है। तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर, यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं। बिहार में आप देखिए, एंडिये जो गटबंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है, अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है। हम बात करें यहां कि इसके खाते में कितनी सीटे जाती हुई नजर आ रही है, वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटे जीतता हुई नजर आ रहा है, जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें, तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है, साथ की साथ जो ल राजियों के रुजान, एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं, एबीपी न्यूज के फाइनल ओपिनियन पोल की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं, अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं, लेकिन आपको हर्याना, मद् प्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे, लेकिन 59 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं, उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरूवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में न कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया अपने? ये कि पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली अनौस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमने उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर् सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबात चुना होता है वो बीस स्वीजदी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है वो विदान सबात चुना होता है तो वो आमादी नेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबक इतना ही था 60-70 परसेंट ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही हैं इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब केंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोगसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लिट वोट पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च तो ये राज्य ऐ ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी वोट हर बार विधानसभा और लोगसभा चिनाओं में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में ये ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वो वोट केवल चूंकि आम आमिस्ट्री वाली बात नहीं है कहीं ना कहीं कमपिटिटिव रहे हैं अगर पिछली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजेपी का वोट परसंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिल तो बहुत ज़दा फरक नहीं था इतना जरूर है का भी कल हमारे कैंडिटेट्ट डिकलियर हुएं टीन कैंडिडेट् जबकि मीजअड़ी पार्टी के कैंडिडेट्ट पहले ही डिकलियर हो चुके थे अब बात आती है का अगर बिजइपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है कि 7 में से 6 कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो 6 कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल पूरी तरह से नकारा साबित कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेंस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरत को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको ओपीनियन पोल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिल्ता पार्टी और पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोडना चाहूँगा देखिए जो विरोधा बास ग्राउंड पर आमादभी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा नहीं जा सकता आभी कुछ महिने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉन्फरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे विलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए अब दिल्ली पहुंच गए मैंने बिहार का जवाब देकर के जगविंदर जी आपको का कि मैं दिल्ली में कोई जोड़ना चाहता हूँ अगर आपके अनुमती नी है तो मैं नहीं जोड़ूँगा नहीं मैं बिहार पे थोड़ा और आपसे पूछना चाहता था परिवारवादी पार्टी है यहार पिशडों कि, सोशितों की, बात करते है यह तो राहुल बाबा की बात कर सकती है ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है, नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल, Public Interest माला पट्याल, लेकिन आज मैं फिर से Public का Political Interest लेकर हाजिरूँ अज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा, पिछले 4 घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं, अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा, कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे, यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है, यानि साफ पिक्चर आ चुकी है, रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं, अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है, त उनातर सीटों का अपडेट देगा, जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP News पर दिखाये जा रहे हैं, इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है, गोवा में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है, छै केंदर की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं, ये अब तक आप देख चुके हैं, हर्याना मद्य परदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है, इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा, उतसे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदर शासित की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं, अखिलेश आप 4 मिनिट में 59 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए, फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं, आप बात कर लेते हैं, असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है, जरा उस पर नजर डालिए, देखिए आपके सामने जो आकड़ा है, एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जब 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है, इस सरवे के मताबिक इनियन पोल, और गोवा में क्या है आकड़ा, ये जरा आप नजर डालीजिए, बात हम कर रहे हैं, गोवा की वहाँ पर कौन जीता हुई नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है, तो यहाँ पर आप देखिए, आकड़ा बना दिल्चास्प है, एक-एक से मुकाबला आने जा रहे हैं, बिहार में आप देखिए, एंडिये जो गटबंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है, जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है, अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल और अब बात कर लेते हैं, देश की राजधानी, दिल्ली की, आप मेरे पीछे देख रहे हैं, अनुमान जी की विशाल प्रतिमा, जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है, अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे, राजधानी दिल रहा है, साथ की साथ जो लोग सभा की सीटे दिल्ली में है, वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है, गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है, लेकिन बाकी चार राजधों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं, अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं, लेकिन आपको हर्याना, मद्यपरदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे, लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल म और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरूवी करण होगा, तुष्थी करण की राजिनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा, करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा, ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल मे निकल कर आ रही हैं, अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं, सब से पहले, यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया, जमीन पर रहे, आपकी अलग-लग टीमें गई, राजधानी से शुरू करते हैं, क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी का म हम दो उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा, अब दुरभाग इसे, इलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं, इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे, लेकिन, कैंडिडेट्स के इतर भी देखे, मॉलिक रू बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है, विदान सबात शुना होता है, तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है, अब जब ये साथ में लड़ना हैं, तो वो दो दुनी चार वला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है, क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अब दुनेशन में, डेश के मूड में हमने दिखाया था, वो भी लगबग इतना ही था, 60-70%. ये अलग-अलग लड़ रहे थे, तब भी उतना ही था, साथ में आएंगे तो भी उतना ही हैं. इसमें स्प्लिट वोट पड़ रहा है, दस साल से हमने देखा, साथ शूनने के बाद में सर सर तीन, फिर साथ सूनने फिर पैंसट मार्च, तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन बीस फीजदी वोट, हर बार विधान सबा और लोग सबा शनाव में, बीजे पी और आम पार्टी के पीछ में, ये ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है, जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है, इसलिए वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया, इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा, ये भी नहीं होगा, औ जो वोट दूसरी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए, वो भी उसे मिल जाएगा, ऐसा भी मुझे लगता है, ये स्मूध केमिस्ट्री वाली बात नहीं है, इस नुकसान की बज़ए देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली जो है वास्ताओं में स्विंग तो रकरती ही रही है, लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो, वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था, इतना जरूर है कि अभी कल हमारे कैंडिडेट डिकलेर हुएं तीन कैंडिडेट जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट पहले ही डिकलेर हो चुके थे, नकारा साबित हुए, उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी, वो नहीं उठाई, और जब आती है बात मुद्धों की, कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद भीजेपी हटी है यहाँ पर, और पूरी तरह से जिस तरह से, आज सिक्षा देख लीजे, चाहे स्वास दे ही हैं, तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ, जो उपीनियन पोल है, इसको मैं नकारता हूँ, और कांटे की टककर है, देखिए अभी तो बहुत समय है, डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है, परिस्तिती बदलेंगी, और सातों की सातों सीटे हुए है, जगविंदर जी, उपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है, और बिहार के परिणाम जो आएंगे, वो निश्यत रूप से भारती दिल्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे, कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो अनालिसिस हुआ था, वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया, तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ, पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे, तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोड़ना चाहूँगा, देखी जो विरोधा बास ग्र सबसे बड़े ब्रष्टाचारी हैं, कहा करती थी कि ये शराब भोटाले के किंग पिन हैं, इनको अंदर डालिये, पर राजनेतिक मजबूर्या कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ हाथ मिलाना पड़ गया, गडवन्दन करना पड़ गया, पर क्या वास्तव में कै सबसे होकर के अरविंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए, सिदार जी मैं आपसे बिहार का सवाल पूछ रहा था, आप दिल्ली पहुंच गए, मैंने बिहार का जवाब देकर के को ले करके जिस प्रकार काating पिल्डिंग यह देश का पिषडा वर्ख जानता है कम गरेस पुछलों से कोई कोई हितैशी नहीं अहीं इस प्रियंका दीदी की बात कर सकती है। अब पत्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊँगा कल भी आपने 116 सीटों पर रुजहान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का आपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजहानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजहान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजरा रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अदर्स भी शुने शुने पर यानि यहाँ पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस सर्वे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है यह देखे मेरे पीछे वो आख़ा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादरनगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदुचेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चासप है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए, एंडिये जो गट बंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी, दिल्ली की, आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है, वो एंडिये के पास जाती हुई नसरा रही है गौवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला ताई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं क्लीन स्विप कर पाएगा क्या उस्तर में राहूल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करन होगा तुष्थी करन की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़े क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के कली एनॉस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देके मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जेतनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद शुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अफ दोनेशन में डेश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 6-7 परसेंट ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पढ़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पढ़ेगा लेकिन यहां तक लोगसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लिट वोट पढ़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर पैंसट मार्च तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फिसदी वोट हर बार विधानसभा और लोगसभा शनाओ में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूकी आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का घडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा यह भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आमादमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ के दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है के पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के अंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कमपिटीटिव रहे हैं अगर पिषली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपैक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपैक्ट होने के बाद भी तो बीजीपी का वोट परसंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि अभी कल हमारे candidate डिकलेर हुएं तीन candidate जबकि बीजेपी और आम आदमी पार्टी के candidates पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण यह है कि वो छे कैंडिडेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हुए उन्होंने जो जनता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद बीजेपी हटी है यहां पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेंस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के साथ जो ओपीनियन पोल है इसको मैं नकारता हूँ और कांटे की टककर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाओ में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें इंडिया अगर्वन जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकि पूरे NDA के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में कि हमारे जो एनालिसिस हुआ था वो जब वोट पे जब वास्तव में कनवर्ट होने गया तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बात अभी आलोग जी कर रहे हैं कहा करती थी कि ये शराब घोटाले के किंग पिन हैं इनको अंदर डालिये पर राजनेतिक मजबूरिया कुछ इतनी तेज हुई कि उनको उनके साथ मिलाना पड़ गया गडवंदन करना पड़ गया पर क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धरत करती नहीं है तो मैं नहीं जोड़ूँगा आप नहीं मैं पिहार पे थोड़ा और ये आपसे पूछना चाहता था कि वहां जाती है जाती है जन्गना क्या फेल हो गया क्या वह फार्मूला नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से देखिए जगविंदर सी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष्ष है कि जाती है जगवनगां को ले करके जिस प्रकार का नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिष्डवर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषड़ों से कोई कोई हितैशी नहीं है यह तो परिवारवादी पार्टी है यह कहां पि ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल Public Interest माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से Public का Political Interest लेकर हाजिर हूँ आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिल्ली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोकसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP News पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोवा में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है चै केंदरशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्य प्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अगलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है अन्डिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो 2 सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस तरवे के मताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखिए मेरे पीछे हुँ आखा आपके सामने है अन्डमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगण NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदुचेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चासप है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर, यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए, एंडिये जो गट बंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं, देश की राजधानी, दिल्ली की, आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गटबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान NDA की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना मद्यप्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजिनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़े क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनांस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से एलेक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर बीदे के मौलिक रूप से कंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जेतनी बार भी लोग सबाट चुना होता है वो भीस वीज़धी का सपोर्ट बेस उठकर सीधे बीजेपी को चला जाता है वर विदाद सबाट चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो vote share हमारे पिछले mood of the nation में डेश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 67% ये अलग अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें seat the seat कुछ असर पढ़ेगा तो अब candidate come को देखना पढ़ेगा लेकिन यहां तक लोगसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक swing state है यहां split vote पढ़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर 65 तो यह राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फीजदी वोट हर बार विधानसभा और लोगसभा शनाओं में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीच में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा यह भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है यह स्मूद केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कॉंग्रेस के अलोग शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोग जी यह फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे हैं आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शक अगर पिशली बार के भी 2019 के आंकड़े भी देखें पुलवामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजी पी का वोट परसेंटेज अगर आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस का दोनों को मिला लें तो बहुत ज़दा फर्क नही है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज़ देखने को मिली है कि सात में से 6 कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और उसका सीधा सीधा कारण ये है कि वो 6 कैंडिडेट जो है वो बिलकुल पूरी तरह से नकारा साबित हु कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सीटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको उपीनियन पोल में वहां पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे तो उसमें क्या परिवर्थन हुआ पर दिल्ली की बाद अभी आलोग जी कर रहे थे तो दिल्ली की बाद मैं उसमें भी जोड़ना चाहूंगा देखिए जो विरोधाबास ग्राउंड लेवल पर आमादमी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी के बीच में है उसको नकारा न क्या वास्तव में कैडर कभी साथ हापाता है जिस दिल्ली की धर्ती पे खड़े होकर के अरविंद केजरिवाल ने देश भर की सत्ता हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए आज या पिक्षार का सवाल पूछ रहा था आप दिल् नहीं चला क्या जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से देखिए जगविंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जगविंदर को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिषड़ा वर्क जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिषड और 6 केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहा अकड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 116 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकंड में उन 4 राजियों और 6 केंद्र शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP निउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में एंडिये की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में एंडिये और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है चैकेंद्र शासित प्रदेशों में एंडिये की तरफ से रुजान आ रहे हैं हर्याना मद्य प्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलडा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको चार राजे और छे केंदर शासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाहता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और चेक केंदर शासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अगलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है अंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही है इस तरवे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखे मेरे पीछे वो आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगण NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन द्वीब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सर्वे के मुताबिक 2024 का फाइनल ओपीनियन पोल और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे हैं गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चास पे एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिये के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है यह क्या इशाड़ा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए एंडिये जो गट बंधन है उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं जानुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गडबंधन की बात कर लें तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाइ होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राज्यों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुए दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें Guests के Reactions लेने हैं लेकिन आपको हर्याना, मद्यपरदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का दुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटाफट रियक्शन लेते हैं सबसे पहले यश्वंत जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने? देकि पहली बात तो यह कि उनके कंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनौस हुए और मारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबागे से इलक्शन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर बीदे के मौलिक रूप से कॉंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जेतनी बार भी लोग सबात चुना होता है वो 20 पी को चला जाता है वो विदान सबात शुना होता है तो वह आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब यह साथ में लड़ना है तो वह दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले मूड अब दोनेशन में देश के मूड में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था छट जे साथ इस परसेंट यह अलग अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें सीट दर सीट कुछ असर पड़ेगा तो अब कैंडियेट कम को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोकसभा और विधानसभा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक स्विंग स्टेट है यहां स्प्लिट वोट पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर त बीच में यह ऐसा एंटी कॉंग्रेस वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आमादमी पार्टी कॉंग्रेस का गडबंदन हो गया इसलिए वो कॉंग्रेस के खाते में चला जाएगा यह भी नहीं होगा और जो वोट दूसी सा होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज़ आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बताना चाहेंगे इस नुकसान की बज़े देखे पटियाल जी मैं समझता हूँ कि दिल्ली जो है वास्ताव में स्विंग तो रकरती ही रही है लेकिन दिल्ली कभी भी ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से बीजेपी की तरफ वोट बैंक के एंगल से बहुत ज़दा जुकाव रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कही बज़ जादा फर्क नहीं था इतना जरूर है कि कमारे candidate डिकलेर होुए तीन candidate जबकि बीजेपी और आइमाद मी पार्टी के ही पहले ही डिकलेर हो चुके थे अब बात आती है कि बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहाँ पर रहा हैwe 93 के बार तो सरकार नहीं बनी है लेकि उने जो जंता की और दिल्ली की आवाज थी वो नहीं उठाई और जब आती है बात मुद्धों की कॉर्परेशन में भी 15 साल बाद बीजे पी हटी है यहाँ पर और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिय आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंदर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक के दिल्ली मोस्ट पॉलिटिड सिटी हो गई उसके बाद भी अगर सातों सीटें आ रही हैं तो मैं कहूंगा कि मैं विनमरता के जारता हूं और कांटे की टक्कर है देखिए अभी तो बहुत समय है डेड़ महिने के करीब दिल्ली के चुनाव में है परिस्तिती बदलेंगी और सातों की सातों सीटें हो हैं सिदार जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको उपीनियन पोल में वहाँ पर छे सीटों का नुकसान हो रहा है आपको देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिन्ता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे आवी पार्टी और कॉंग्डरेस पार्टी के बीच में हैं उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस Конferenz करती थी सडकों पर उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े बरहश्ट दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए जिदार जी मैं आपसे बिहार का सवार पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए जिस तरह से हम देख रहे हैं उसी साथ से देखे जगविंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जगविंदर को ले करके जिस प्रकार का एक नरेटिव बिल्डिंग ये देश का पिछड़ा वर्ग जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिछड़ों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहा पिछड़ों की सोशितों की वंचितों की दलितों की बात कर सकती है ये तो राहुल बाबा की बात कर सकती है प्रियंका अब मैं आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजहान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजहान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजहान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजहान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की हैं तीनो राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की उनातर सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजहान आज शाम 5 बजे से ABP नीउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुज़ानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजहान जूक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदरशासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेश और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उतसे पहले मैं आपको 4 राजे और 6 केंदरशासित प्रदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाहता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित प्रदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी है अगलेश आप चार मिनिट में 69 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिये आपके सामने जो आखड़ा है NDA के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया आलाइन्स की बात की जाए तो दो सीटे इनके खाते में जाती हुई नजर आ रही है AIUDF की बात की जाए तो शुने यानि खाता नहीं खुल पा रहा है और अधर्स भी शुने शुने पर यानि यहां पर आप देख सकते हैं NDA पूरी तरीके से लीड लेती हुई नजर आ रही है 12 सीटे जीती हुई नजर आ रही इस तरवे के मुताबिक केंदर शासित प्रदेशों की आप बात कर लेते हैं किसके खाते में कितनी सीटे जा रही है ये देखे मेरे पीछे वो आखा आपके सामने है अंडमान की सीट NDA के खाते में जाती हुई नजर आ रही है चंडीगर NDA, दादर नगर हवेली NDA, दमन दूइब NDA, लक्षदीप, इंडिया गट बंधन और पुदू चेरी में भी इंडिया गट बंधन लीड लेती हुई नजर आ रही है इस सरवे के मुताबिक 2024 का Final Opinion Poll और गोवा में क्या है आकड़ा ये जरा आप नजर डालीजिए बात हम कर रहे है गोवा की वहाँ पर कौन जीतता हुआ नजर आ रहा है, कौन आगे दिख रहा है तो यहाँ पर आप देखिए आकड़ा बना दिल्चासप है, एक-एक से मुकाबला टाई होता हुआ दिख रहा है एंडिया के खाते में भी एक सीट जाती हुई दिख रही है और इंडिया गट बंधन भी एक सीट जीतता हुआ नजर आ रहा है तो सी वोटर का जो यह सर्वे है, यह क्या इशारा करता है बिहार को लेकर यह अब हम आपको बताने जा रहे हैं बिहार में आप देखिए, एंडिया जो गट बंधन है, उसके खाते में 33 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस की बात की जाए, तो साथ सीटे इनके खाते में जाती हुई दिख रही है अदर्स का यहाँ पर खाता नहीं खुल रहा है और अब बात कर लेते हैं देश की राजधानी, दिल्ली की आप मेरे पीछे देख रहे हैं हनुमान जी की विशाल प्रतिमा जो की करोल बाग इलाके में है, एक तरीके से दिल्ली की पहचान भी है अब आकड़े आपके सामने धीरे धीरे आएंगे राजधानी दिल्ली की हम बात करें यहां किसके खाते में कितनी सीटें जाती हुई नजर आ रही है वो आप देखिए, एंडिये साथ सीटें जीतता हुआ नजर आ रहा है जबकि अगर हम इंडिया गड़बंधन की बात कर लें, तो शुन यानि उनका खाता नहीं खुल रहा है साथ की साथ जो लोग समा की सीटें दिल्ली में है, वो एंडिये के पास जाती हुई नसर आ रही है गोवें एंडिये और इंडिया के बीच में मुकाबला टाई होता दिख रहा है लेकिन बाकी चार राजियों के रुजान एंडिये की तरफ जुके हुई दिख रहे हैं ABP News के Final Opinion Poll की बड़ी बातों पर आपने हमें देख लिया कि क्या कहा हम दिखा रहे हैं अब हमें गेस्ट के रियक्शन्स लेने हैं लेकिन आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और राजिस्थान की पिक्चर दिखाएंगे लेकिन 69 सीटों की फाइट देखकर कुछ सवाल मेरे जहन में अभी आ रहे हैं उत्तर भारत की 180 सीट में NDA क्लीन स्विप कर पाएगा क्या? क्या उत्तर में राहुल कॉंग्रेस का कमबैक करा पाएंगे? सनातन और मासार जैसे मुद्दों से क्या मतों का धुरुवी करण होगा? तुष्थी करण की राजिनीती में कौन किस पर कितना भारी पड़ेगा? करप्शन की केमेस्ट्री में कितना वोट किधर स्विंग होगा? ये बड़ी-बड़ी बातें अब तक के हमारे उपीनियन पूल में निकल करा रही हैं अब गैस से फटा-फट रियक्शन लेते हैं सब से पहले यश्वन्त जी आपने सारा ये सर्वे करवाया जमीन पर रहे आपकी अलग-लग टीमें गई राजधानी से शुरू करते हैं क्या राजधानी में कॉंग्रेस और आमादमी पार्टी का मिलना कोई फाइदे का सौधा साबित नहीं हो रहा है आपके रुजान में और अगर नहीं हो रहा है तो इसकी वज़य क्या मानिया आपने पहली बात तो ये कि उनके कैंडिडेट कॉंग्रेस के जो है वो कली एनाउस हुए और हमारा सर्वे उसके पहले का है तो हमें उसका एक इंपेक्ट देखना पड़ेगा अब दुरबाग से एलक्षन कमिशन के नोटिफिकेशन के हिसाब से हम लोग कानूनन अपनी सर्वे करते हैं इसलिए हम कोई गलत बात वैसे नहीं बोलेंगे लेकिन कैंडिडेट्स के इतर भी देखे मौलिक रूप से कंट्राडिक्शन है इन लोग के साथ में आने में आम आदमी पार्टी का आधा सपोर्ट बेस एंटी बीजेपी और आधा सपोर्ट बेट एंटी कॉंग्रेस है तो जितनी बार भी लोग सबाद चुना होता है वो बीजेपी का सपोर्ट बेस उठकर के सीधे सीधे बीजेपी को चला जाता है विदान सबाद चुना होता है तो वो आमादी पार्टी की और शिफ्ट हो जाता है अब जब ये साथ में लड़ना है तो वो दो दुनी चार वाला हिसाब किताब फिर भी नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस साथ में आने के पहले भी इन दोनों के लिए जो वोट शेयर हमारे पिछले mood of the nation में देश के mood में हमने दिखाया था वो भी लगबग इतना ही था 36-37% ये अलग-अलग लड़ रहे थे तब भी उतना ही था साथ में आएंगे तो भी उतना ही है इसमें seat the seat कुछ असर पड़ेगा तो अब candidate come को देखना पड़ेगा लेकिन यहां तक लोगसबा और विधानसबा सीटों का अंतर है वोट शेयर का अंतर है दिल्ली एक swing state है यहां split vote पड़ रहा है दस साल से हमने देखा साथ शून्य के बाद में सर सर तीन फिर साथ सून्य फिर 65 तो ये राज्य ऐसा है जहां तकरीबन तकरीबन 20 फिजदी वोट हर बार विधानसबा और लोगसबा शनाओ में बीजेपी और आम आदमी पार्टी के पीछ में ये ऐसा anti-congres वोट है जो दोनों के बीच में स्विंग करता रहता है इसलिए वोट केवल चूंकि आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस का गड़बंदन हो गया इसलिए वो कांग्रेस के खाते में चला जाएगा ये भी नहीं होगा और जो वोट दूसी साइट से आम आदमी पार्टी को मिलना चाहिए वो भी उसे मिल जाएगा ऐसा भी मुझे लगता है ये स्मूध केमिस्ट्री वाली बात नहीं है कांग्रेस के अलोक शर्मा जी वमारे साथ जुड़ गया अलोक जी ये फाइदा होता नहीं दिख रहा है रुजान किस तरफ जा रहे है आपने भी कुछ अपनी कैलकुलेशन की होगी आप सहमत है इससे या नहीं कोई और चीज आप निकाल कर लाएं जो हमारे दर्शकों को बहुत ज़धा जुकाओ रहा हो वोट बैंक भी अगर रहे हैं तो कहीं न कहीं कमपिटिटिव रहे हैं अगर पिशली बार के वी 2019 के आंकड़े भी देखें पल्वामा का इंपक्ट होने के बाद भी और मीडिया का इंपक्ट होने के बाद भी तो बीजे-पी का वोट परस पहले ही डिक्लेयर हो चुके थे अब बात आती है कि अगर बीजेपी का इतना ही अच्छा काम यहां पर रहा है तो 93 के बाद तो सरकार नहीं बनी है लेकिन इस बार एक आजीब चीज देखने को मिली है कि साथ में से छे कैंडिडेट बीजेपी को अपने बदलने पड़े हैं और पूरी तरह से जिस तरह से आज सिक्षा देख लीजे चाहे स्वास देख लीजे देश की राजधानी है कमिया आम आदमी पार्टी की गवर्नेस में भी रही होंगी लेकिन केंडर की सरकार की तरफ से कोई भी काम दिल्ली के लिए नहीं हुआ यहां तक कि दिल्ली दिल्ली के चुनाओं में परिस्तिती बदलेंगी और साथों की साथों सीटे इंडिया अगर्ण जी बिहार में आपने नितिश कुमार को पकड़ लिया जेडियू का साथ जोड़ लिया लेकिन मालू मैं आपको ओपीनियन पोल में वहां पर 6 सीटों का नुकसान हो रहा है देखिए जगविंदर जी ओपीनियन पोल अपना एक आखड़ा दिखाता है और बिहार के परिणाम जो आएंगे वो निश्यत रूप से भारती जिनता पार्टी और पूरे एंडिये के लिए इस बार इतने सार्थक परिणाम होंगे कि आप भी इसको चिंतन करेंगे बाद में है उसको नकारा नहीं जा सकता अभी कुछ महीने पहले ही कॉंग्रेस पार्टी बिल्कुल सीना ठोक ठोक के प्रेस कॉंफरेंस करती थी सड़कों पे उतरती थी और कहती थी अर्विंद केजरिवाल सबसे बड़े ब्रश्टाचारी हैं कहा करती थी कि ये शराब घोटा हिलादी कॉंग्रेस पार्टी की और दिल्ली का तो सब कुछ ही चीन करके ले गए आज ये बिहार का सवाल पूछ रहा था आप दिल्ली पहुंच गए जगविंदर जी बिल्कुल ये प्रत्यक्ष है कि जाती है जगविंदर को लेकर के जिस प्रकार का एक narrative building ये देश का पिशड़ा वर्ख जानता है कि कॉंग्रेस पार्टी को पिशडों से कोई हितेशी नहीं है ये तो परिवारवादी पार्टी है ये कहां पिशडों की सो केंदर शासित प्रदेशों का जो अब तक कहां कड़ा देख चुके हैं उसकी बात हम कर रहे थे ABP News के Final Opinion Poll में आपका स्वागत है नमस्कार मैं हूँ जगविंदर पट्याल पब्लिक इंटरस्ट माला पट्याल लेकिन आज मैं फिर से पब्लिक का पॉलिटिकल इंटरस्ट लेकर हाजिरूं आज पट्याल आपको देश की 119 सीटों का हाल बताएगा पिछले चार घंटे में आपने दिली, गोवा, असम, बिहार और 6 केंदर शासित प्रदेशों के रुजान देखे हैं अब मैं आपको हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ में वोटर का रुजान बताऊंगा कल भी आपने 166 सीटों पर रुजान देखे थे यानि कुल मिलाकर अब तक 543 सीटों में से 236 सीटों का पूरा गणित क्लियर हो चुका है यानि साफ पिक्चर आ चुकी है रुजान में जो आपको हम बता चुके हैं अब बारी हर्याना, मद्यप्रदेश और 36 गड़ की है तीनों राजियों में लोगसवा की 50 सीटे हैं लेकिन आगे बढ़ने से पहले पट्याल आपको 30 सेकिंड में उन 4 राजियों और 6 केंदर शासित प्रदेशों की 99 सीटों का अपडेट देगा जिनके रुजान आज शाम 5 बजे से ABP नीउस पर दिखाये जा रहे हैं इन रुजानों में सबसे पहले दिल्ली में NDA की तरफ रुजान जुक रहा है गोव में NDA और इंडिया कटबंदन के बीच में ताई होता दिख रहा है 6 केंदर शासित प्रदेशों में NDA की तरफ से रुजान आ रहे हैं यनि NDA की तरफ उड़ा हुआ है पूरी तरह से ओपिनियन पूल असम में NDA की तरफ और बिहार में भी NDA की तरफ रुजान नजर आ रहे हैं ये अब तक आप देख चुके हैं हर्याना मद्यप्रदेशों और 36 गड़ की 50 सीटों पर किसका पलड़ा कितना भारी है इसकी पूरी पिक्चर पट्याल आपको दिखाएगा उससे पहले मैं आपको चार राजे और 6 केंदरशासित परदेशों की सीट और वोट डिटेल्स दिखाना चाता हूँ जिनके रुजान अब तक बताए जा चुके हैं बिहार, असम, दिल्ली, गोवा और 6 केंदरशासित परदेशों की पूरी डिटेल्स के साथ मेरे साथ ही अखिलेश दूसरे स्टूडियो में रेडी हैं अखिलेश आप 4 मिनिट में 89 सीटों का हाल दर्शकों को बता दीजिए फॉरण तो फाइनल ओपिनियन पोल आप देख रहे हैं आप बात कर लेते हैं असम की और असम में किसे कितनी सीटे मिलती हुई नजर आ रही है जरा उस पर नजर डालिए देखिए आपके सामने जो आकड़ा है एंडिये के खाते में 12 सीटे जाती हुई नजर आ रही है जबकि इंडिया अलाइंस के खाते में